हाँ जी दोस्तों, welcome आपके पास में। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपका सब्जेक्ट जिसका नाम है ऑडिट। ठीक है, ऑडिट के अंदर हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे आपके पास में चैप्टर नंबर वन। मैं बता दूं यहाँ पे जो सीक्वेंस है आपके आईसीएम मॉड्यूल के अंदर गिवन है चैप्टर नंबर वन टू थ्री, उस सीक्वेंस में हमें थोड़ा पढ़ने में दिक्कत आएगी, इसलिए सीक्वेंस हम यहाँ पे तय करेंगे कि नेक्स्ट चैप्टर किस तरीके से कौन सा पढ़ाना है वगैरह वगैरह चीज़ें। ठीक है, चैप्टर वाइज ही आगे बढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन चैप्टर वन फिर उसके बाद हम इलेवन पढ़ेंगे, तो ये सीक्वेंस जो है वो थोड़ा सा हम यहाँ पे डिसाइड करके चलेंगे ताकि कोई दिक्कत ना आए आपके पास में। ठीक है, कंसेप्ट वाइज चलेंगे ताकि कोई दिक्कत ना आए। अब नया चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है और चैप्टर का नाम है आपके पास में nature, objective and scope of audit, जो आपके पास में सब्जेक्ट है ऑडिट का, चैप्टर नंबर वन है ये आपके पास। तो सबसे पहले हम चैप्टर पे जाए उससे पहले ऑडिट सब्जेक्ट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेते हैं। तो कहते हैं कि आपके पास में ऑडिट में अगर हम कुछ चीज़ों को डिस्कस करें तो आपके पास में कहते हैं कि आप एक सब्जेक्ट ग्रुप वन के अंदर पढ़ के आए हैं, कौन सा, जिसका नाम है लॉ। लॉ एक सब्जेक्ट आप ग्रुप वन के अंदर पढ़ के आ रहे हैं। ये सब्जेक्ट जो है बेसिकली क्या है इस सब्जेक्ट में, बेसिकली सारे के सारे सेक्शंस हैं जिसकी प्रोविजन डिफरेंट डिफरेंट होती है और वो हमें पढ़ना होता है बेसिकली। ठीक है, तो कहते हैं लॉ के अंदर ज़्यादा कुछ है ही नहीं आपके पास में, कहते हैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस है आपके पास में। ठीक है, सेक्शन जिसमें आपके पास में प्रोविजंस आपको दी रखी होती है। ठीक है, जैसे कि सेक्शन 42 हो गया, 45 हो गया, 52 हो गया, सेक्शन 50 हो गया, ठीक है, 133 हो गया आपके पास में। तो ये सारे सेक्शंस होते हैं जिसकी प्रोविजंस आपके पास में होती है, नाम वगैरह होते हैं सेक्शंस के और उसकी प्रोविजन होती है। जैसे कि प्राइवेट प्लेसमेंट हो गया तो उसका एक सेक्शन है और प्राइवेट प्लेसमेंट के बारे में वो सेक्शन पूरे के पूरी डिस्कशन करता है बेसिकली। तो लॉ में जैसे सेक्शंस है और उसकी प्रोविजन वगैरह, मतलब कि उसके नाम वगैरह होते हैं, सेक्शन वो ये तो उसका नाम ये है और उसकी प्रोविजन, बिल्कुल ऑडिट में भी वैसा ही कुछ है। कहता है ऑडिट में भी बिल्कुल वैसा ही कुछ है। क्या सर ऑडिट में भी सेक्शंस होते हैं? आंसर is no, audit में सेक्शन नहीं, लेकिन आपको यहाँ पे मिलते हैं देखने को एसेस। ठीक है, एसेस का मतलब होता है स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग। वहाँ पे सेक्शंस बोलते हैं लॉ के अंदर, हम यहाँ पे स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग बोलते हैं। Basically S A two hundred, S A five hundred, ठीक है, एस ए थ्री थर्टी वगैरह वगैरह चीज़ें आपके पास में। तो वहाँ पे सेक्शन जैसे बोलते हैं सेक्शन 42, सेक्शन 52, वैसे यहाँ पे ऐसे 200, ऐसे 210, ऐसे 300, ऐसे 315 ऐसे बोलते हैं। क्लियर है? तो वहाँ पे बिल्कुल सेक्शन है उसी तरीके से यहाँ पे है। तो आपके पास में ऐसे 200 हो गया तो उसका कुछ नाम है और उसकी कुछ प्रोविजंस है वगैरह वगैरह चीज़ें, बिल्कुल वैसा ही काम यहाँ पे है।
बस नाम याद रखना होगा कि यहाँ पे सेक्शन होता है, यहाँ पे एसेज होते हैं बेसिकली। क्या बात समझ में आ रही है? डिटेल में तो अभी हम पढ़ेंगे क्या क्या चीज़ें होती है, लेकिन मैं ऊपर ऊपर से कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि सब्जेक्ट के अंदर बेसिकली क्या होने वाला है। डिफरेंट डिफरेंट एसेज गिवन हो गए, बस आपको ऐसे ही पढ़ने हैं, ठीक है, एसेज ही पढ़ने हैं, स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग ही पढ़ना है, बस काम खत्म आपके पास में। क्लियर है? वहाँ पे सेक्शन जैसे होते हैं, यहाँ पे एसेज है आपके पास में। तो सिंपल सा मतलब ये निकल के आता है कि वहाँ पे सेक्शन जैसे पढ़ते थे वैसे ही यहाँ पे पढ़ना है, लेकिन एक यहाँ पे ध्यान रखिए कि ग्रुप वन जो लॉ है उसके अंदर सेक्शन जो है याद रखना मैंडेटरी नहीं था। आपके टीचर्स ने बताया होगा कि सेक्शन ज़्यादा कोई मैंडेटरी नहीं, यहाँ कुछ सेक्शन इंपॉर्टेंट हो तो आपको याद रखने के लिए बोला जाता है, लेकिन मैंडेटरी नहीं है, मतलब कि वहाँ पे सेक्शंस के कोई नंबर्स नहीं है आपके पास में, कोई मार्क्स नहीं मिलते, ठीक है। सेक्शन लिखे या फिर ना लिखे, सेक्शन से के कोई मार्क्स नहीं होते, प्रोविजन और उसकी अंडरस्टैंडिंग पे मार्क्स आपको दिए जाते हैं। सेक्शन से बेशक आपकी प्रेजेंटेशन बेहतर बनती है और हो सकता है कि उसकी वजह से जो प्रोविजंस आपने लिखे उसमें मार्किंग ज़्यादा बढ़ जाए, वो बात अलग है, लेकिन सेक्शंस पे पर्टिकुलर मार्क्स आपको नहीं दिया जा सकता क्योंकि सेक्शंस के मार्क्स नहीं होते बेसिकली। लेकिन प्रेजेंटेशन अगर बेहतर करते हो तो ऑब्वियसली जहाँ पे मार्क्स मिलने हैं वहाँ पे संभावना ज़्यादा है कि आपको ज़्यादा नंबर्स मिल सकते हैं, तो ये चीज़ हो सकती है। तो वो तो बात लॉ की है, हम यहाँ पे कोई डिस्कशन लॉ की नहीं कर रहे। मैं तो बस यहाँ पे ये बताना चाहता था कि लॉ के अंदर जो सेक्शंस होते हैं वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बेसिकली मैंडेटरी नहीं है, लेकिन ध्यान रहे सर, ऑडिट के अंदर ऐसे नंबर और उसकी प्रोविजंस, उसका नाम वगैरह सब कुछ याद रखना पड़ेगा। और इसी चीज़ को बेहतर करने के लिए कि आप बार-बार इस चीज़ को रिवाइज़ करते रहे, इसलिए हमने बढ़िया काम एक कर दिया है कि आपको चैप्टर जैसे ही स्टार्ट होता है, आप देखिए यहाँ पे चैप्टर का नाम है chapter number one, nature, objective and scope of audit. बिल्कुल स्टार्टिंग में ही सबसे पहले आपको दे रखा है ऐसे की लिस्ट। कहते हैं इस चैप्टर के अंदर कौन सा ऐसे कवर होने वाला है और उसका नाम क्या है वो हमने स्टार्टिंग में यहीं पे दे दिया, ताकि क्या होगा कि जैसे ही चैप्टर खत्म होता है आप रिवीजन करना चाहे तब करिए, एग्जाम के अगले दिन फटाफट से सिर्फ और सिर्फ ऐसे और उसके नाम याद करने आपको तो तुरंत हो सकते हैं, क्योंकि आपको अलग सेक्शन में ही मैंने दे दिया। ऐसे मॉडल में ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, यहाँ पे मैंने आपको प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो कहते हैं essay to be covered in this chapter, कौन सा ऐसे है, तो कहता है ऐसे 200 एक ही ऐसे है चैप्टर नंबर वन में, ठीक है। आपके सिलेबस में आपके पास में बहुत सारे एसेज आपको पढ़ने हैं, ठीक है। बेसिकली ऐसे की बात करें तो यहाँ पे कहता है ऐसे बहुत सारे होते हैं। टोटल एसेज की बात करूँ तो मैं कहता हूँ एसेज जो होते हैं टोटल आपके पास में ऑडिट के अंदर वो हंड्रेड से स्टार्ट होते हैं और नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक चलते हैं, ठीक है। लेकिन सारे एसेस अपने सिलेबस में नहीं है। ये तो एसेस की मैंने जनरल नॉलेज आपको प्रोवाइड करी, ये याद नहीं रखना है। लेकिन इतने टोटल एसेज होते हैं, हंड्रेड से स्टार्ट होते और नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक चलते हैं आपके पास में।
लेकिन अपने सिलेबस में रिस्ट्रिक्टेड एसेज है, कुछ सिलेक्टेड एसेज ही है जिसे हमें पढ़ना है और जिसे हमें याद रखना है बस। तो कितने कितने हैं वो यहाँ पे मैं आपको पर्टिकुलरली बताता चल रहा हूँ कि चैप्टर की स्टार्टिंग में सबसे पहले यही बता देता हूँ कि कौन सा ऐसे आपके पास में इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा और बाकी सब जनरल नॉलेज की बातें होंगी। क्लियर है? तो कहते हैं कि सर ऐसे जो कवर होने वाला है वो ऐसे 200 है, जिसका नाम है overall objective of independent auditor and the conduct of an audit in accordance with the standard on auditing. अब ये क्या है ये पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले चैप्टर तो स्टार्ट करें। ये तो मैं जनरल इन्फॉर्मेशन दे रहा था जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ सुनना था, याद तो कुछ अभी करना ही नहीं है। जो याद करना है मैं बताऊंगा तब आपको याद करना है, अभी तो सिर्फ सुनना है और कुछ करना ही नहीं है। ठीक है जी। तो कहते हैं कि सर ये एसेज की मैंने थोड़ी बहुत बात करी कि आपको ऐसे कुछ पढ़ना है, ठीक है, जो आपको ऑडिट के अंदर देखने को मिलेगा। वहाँ पे सेक्शन मिलते हैं लॉ के अंदर, यहाँ पे एसेज मिलते हैं स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग्स आपके पास में। क्लियर है? और चैप्टर नंबर वन में एक ही ऐसे है, जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे दो तीन चार इस तरीके से एसेज की कैलकुलेशन भी बढ़ती जाएगी चैप्टर वाइज। सबसे ज़्यादा एसेज आपको देखने को मिलेंगे चैप्टर नंबर थ्री है, फोर है, एट है, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको एसेज की लिस्ट पूरी देखने को मिलेगी। तो वहाँ पे आपको याद रखने की चीज़ें थोड़ी सी होगी, ठीक है। इसलिए ऑडिट को बड़े आराम से अच्छे से पढ़ेंगे, याद रखने वाली चीज़ें हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा फोकस करके और जैसे कोशिश करिए कि जैसे ही लेक्चर ख़त्म होता है तुरंत उसका रिवीजन कर ले, ताकि फिर आपको कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, चलिए जी, तो ऑडिट अब स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर वन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करें जिसका नाम है आपके पास में nature and objective of scope of audit आपके पास में। कहते हैं उससे पहले ऑडिट का थोड़ा बहुत मतलब समझ लें तो आपको बेहतर तरीके से समझ आएगा। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे तो आपके पास में मेरे ये नोट्स है, ठीक है, और दूसरा आपको एक और चीज़ बनाएंगे, कहते हैं कि आपके पास में एक हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे। हैंड रिटन नोट्स की क्या ज़रूरत है सर, सारी चीज़ें तो यहीं पे आपने दे रखी है, ऊपर से समरी की जगह भी दे रखी है। ये समरी के बारे में मैं बता दूं कि यहाँ पे जितना भी आप कंटेंट पढ़ेंगे मैं उसकी समरी यहाँ पे साथ साथ लिखवाता चलूँगा। समरी से होगा क्या कि एग्जाम टाइम पे आपको सिर्फ और सिर्फ ये समरी रीड करनी है, क्योंकि ऊपर का तो आप एकदम से क्लियर होगा। समरी से बस यहाँ पे हम वो लिखते हैं कि जो एग्जाम टाइम पे याद रखने वाली बातें हैं, तो यहीं पे मैं समरी भी आपको लिखवा दूंगा और काम ख़त्म आपके पास में। तो सर नोट्स यहाँ पे है, समरी यहाँ पे है, तो अब बचा के आप क्या लिखवाना चाहते हो। देखिए कुछ चीज़ें अंडरस्टैंडिंग करना ज़रूरी होता है, क्योंकि आपकी ऑडिट के एग्ज़ाम में जैसे लॉ में जैसे केस स्टडी पूछी जाती है, बिल्कुल ऑडिट में भी वैसी केस स्टडी आती है। उसके लिए हमें एक नोट्स भी प्रिपेयर करते चलना पड़ेगा, साथ साथ कुछ एग्जाम्पल समझने पड़ेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम में आने के चांसेस रहते हैं।
ठीक है। तो एक नोट्स आपको प्रिपेयर करते चलने होंगे, हैंड रिटन नोट्स जो मैं यहाँ पे प्रिपेयर करवाऊंगा आपको, आपको सिंपली मेरे साथ वो प्रिपेयर करते चलने हैं। दूसरा, यहाँ पे समरीज मेरे साथ लिखते चलना है। क्या ये चीज़ आपके पास में एकदम से क्लियर है? ठीक है। अच्छा, अब सबसे पहले ऑडिट का चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करें, उससे पहले मैं चाहता हूँ कि ऑडिट के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हम ले लें। कहते हैं चैप्टर नंबर वन में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले ले लें, बाकी की बातें बाद में। सबसे पहले ऑडिट का मतलब क्या होता है वो समझे। ऑडिट का मतलब क्या होता है वो समझते हैं, ठीक है। उसके बाद चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर अभी स्टार्ट नहीं कर रहे, सबसे पहले ऑडिट का मतलब समझते हैं। क्या होता है ऑडिट? इन सिंपल वर्ड मैं कहूँ, ऑडिट का मतलब होता है कि कोई क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है, एज एन ऑडिटर काम करेगा। जो लॉ के अंदर आप ऑडिट एंड ऑडिटर चैप्टर पढ़ते हैं, बिल्कुल वहाँ पे आप पढ़ के आ रहे हैं। कहते हैं सर जी आपको किसी एंटिटी का ऑडिटर बनना है, मतलब कि ऑडिटर कौन बन सकता है? एक क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो आप ऑडिटर बनेंगे और आपको क्या करना है? ऑडिट करना है। अब सर ये ऑडिट का मतलब क्या होता है? एज एन ऑडिटर हम, आप फ्यूचर सीए ही है तो ठीक है, आप फ्यूचर सीए ही है, आप फ्यूचर में क्या करने वाले हैं सर? ऑडिट वगैरह ही करने वाले हैं, सीधी सी बात है। तो कहते हैं फ्यूचर में जो ऑडिट करने वाले हैं, ठीक है, एज एन ऑडिटर आप ऑडिट करेंगे। सर ऑडिट करने का मतलब क्या होता है? ऑडिट करने का मतलब होता है कि जिस एंटिटी के आप ऑडिटर हैं, जिस एंटिटी के आप ऑडिटर हैं, उस एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप लेंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन प्रिपेयर करता है? वही एंटिटी प्रिपेयर करती है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपको पता है ना, trading, P N L, balance sheet वगैरह चीज़ें, रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी है। लेकिन हो सकता है कि हम उसमें मदद कर दे कुछ प्रिपरेशन वगैरह में, वो बात अलग है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेजमेंट की रहेगी। मैनेजमेंट मतलब कि एंटिटी की, ठीक है। ये एंटिटी का ही काम है कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करे। तो सर हमें क्या करना है, हम एज एन ऑडिटर क्या करेंगे सर? हमें तो लगता था फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम प्रिपेयर करेंगे, answer is no. Financial statement entity prepare करती है। तो सर हम क्या करेंगे? हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करते हैं। सर फिर से वही वर्ड ऑडिट। ऑडिट का मतलब क्या है सर? ऑडिट का मतलब अगर मैं कहूँ तो जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो एंटिटी ने प्रिपेयर किया है, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंटिटी ने प्रिपेयर करा है, उसका डिटेल एग्जामिनेशन करना, डिटेल चेक करना। एग्जामिनेशन वर्ड का मतलब होता है डिटेल चेकिंग, लेकिन वर्ड तो एग्जामिनेशन ही यूज़ करना पड़ेगा जब भी आप ऑडिट के अंदर कहीं पे भी ये वर्ड यूज़ करना चाहते हो चेक, तो वहाँ पे आप चेक वर्ड यूज़ नहीं कर सकते, एग्जामिनेशन वर्ड यूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि लॉ में भी आप लॉ की लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ती है, वैसे यहाँ पे भी आपको पर्टिकुलर लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी।
तो कहते हैं कि सर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंटिटी ने प्रिपेयर करे उसका एग्जामिनेशन करने का काम मतलब कि ऑडिट करना। आपका काम क्या होगा सर? आपका एज एन ऑडिटर काम ये होगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो कि प्रिपेयर किए हैं किसने सर? मैनेजमेंट में, एंटिटी ने बेसिकली, ठीक है। जो मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करे उसे आपको एग्जामिन करना है। एग्जामिन करना मतलब कि सर सीधी सी बात है कि उसके अंदर जनरल एंट्रीज होगी, उसके अंदर अकाउंट्स होंगे, उसके अंदर ये मेन फाइनेंशियल स्टेटमेंट के तीन आपके पास में स्टेटमेंट देखने को मिलेंगे। ये सारी चीज़ें में एंट्रीज करी गई है, सारी चीज़ों को आपको एग्जामिन करना है, चेक करना है कि क्या सारी की सारी चीज़ें सही है। फॉर एग्जांपल डेटर जो है वो मान लीजिए डेटर इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिख रहे पचास हज़ार के, तो क्या पचास हज़ार के सच में डेटर है, ये आपको चेक करना है। क्रेडिटर फॉर एग्जांपल दस लाख रुपए के दिख रहे हैं, तो क्या दस लाख रुपए के क्रेडिटर असल में है या फिर नहीं, ये आपको चेक करना है। बैलेंस शीट में फॉर एग्जांपल लैंड दिख रही है बीस लाख रुपए की, तो क्या सच में वो लैंड है और उसकी वैल्यू बीस लाख है, ये चेक करना पड़ेगा। क्या बात समझ में आ रही है? ये सारी चीज़ें आपको चेक करना पड़ेगा, इसे ही कहते हैं एग्जामिनेशन। तो बेसिकली उससे रिलेटेड प्रूफ देखने होते हैं, जैसे कि आपके पास में लैंड वगैरह है तो लैंड जो है कंपनी के नाम पे है या फिर नहीं, उससे रिलेटेड आपको सारी चीज़ें देखनी है, डॉक्यूमेंट्स देखने हैं बेसिकली, ठीक है। डेटर से रिलेटेड है तो बिल्स वगैरह चेक करिए, ये सारी चीज़ें चेक करिए, और बैंक से कांटेक्ट करिए, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो बेसिकली एग्जामिनेशन करना है financial statement, financial information, basically financial statement जो, जो भी आपके पास में फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जितनी भी अवेलेबल है एंटिटी की, जो एंटिटी ने प्रिपेयर करी, उसका क्या करना है सर, उसका एग्जामिनेशन करना है, इसे ही हम कहते हैं ऑडिट, ठीक है। तो इन सिंपल लैंग्वेज मैंने क्या कह दिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंटिटी के आपको क्या करना है, उसका एग्जामिनेशन करना है, वही ऑडिट है, बस काम खत्म। तो एग्जामिनेशन कर दिया सर, अब ये ऑडिट हो गया, आंसर is yes. लेकिन बस एक छोटा सा काम करना है, एग्जामिनेशन करने से कुछ यहाँ पे पता थोड़ी चलेगा कि किसी ने चेक किया या फिर नहीं, किसी ऑडिटर ने काम किया या फिर नहीं। तो कहते हैं क्या करना चाहिए सर, एग्जामिनेशन जैसे ही कर लो, कोई मिस्टेक जानने को मिली नहीं मिली, आपको इससे रिलेटेड एक रिटर्न रिपोर्ट तैयार करनी होगी। रिपोर्ट जैसे कि आपने सुना होगा कि पुल वगैरह बनते हैं, ठीक है, ब्रिज वगैरह बनते हैं, तो ब्रिज वगैरह आपके पास में बनाए जाते हैं, तो बेसिकली उसकी भी जांच करने के लिए इंजीनियर भेजते हैं सरकार, ठीक है, गवर्नमेंट इंजीनियर भेजती है, उसकी रिपोर्ट तैयार करी जाती है कि क्या पुल जो आपके पास में वो चीज़ है ब्रिज, वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है, मतलब कि प्रॉपरली उसके अंदर मटेरियल यूज़ हुआ है या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें। तो बेसिकली हम यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट की रिपोर्ट देते हैं कि उसमें कितनी चीज़ें सही है, कितनी चीज़ें गलत है, सारी सही है या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें, जिसे हम कहते हैं ओपिनियन देना। जिसे क्या कहते हैं सर? ओपिनियन देना। हम बेसिकली रिटर्न रिपोर्ट देते हैं जिसके अंदर हम हमारा ओपिनियन देते हैं कि हमारे हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये ये गलती है या फिर पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है या फिर पूरा गलत है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। कहाँ पे सर? ऑडिट रिपोर्ट के अंदर। इस रिपोर्ट को कहते हैं ऑडिट रिपोर्ट। कौन देता है सर? ऑडिटर देता है। कैसे देता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट को एग्जामिन करने के बाद उसे रिपोर्ट में लिखता है और ये रिपोर्ट जो है वो पब्लिश करता है बेसिकली, जिसे हम ऑडिट रिपोर्ट कहते हैं। क्या बात समझ में आ रही है सर? ये ऑडिट रिपोर्ट देने का फ़ायदा क्या है? देखिए ये ऑडिट रिपोर्ट के फ़ायदे बहुत सारे हैं। सबसे पहले जो यहाँ पे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब होता है कि जो पर्सन कंपनी से जुड़ा हुआ है, कंपनी से आ, कोई मतलब रखता है बेसिकली, ठीक है। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट को कंपनी से क्या मतलब रहता है? सीधी सी बात है, अगर गवर्नमेंट की कम मतलब कि गवर्नमेंट क्या रखता है यहाँ पे, पर्पस क्या होता है गवर्नमेंट का, यहाँ पे रिलेशन क्या रहता है कंपनी के साथ? कहता है कंपनी जितना ज़्यादा प्रॉफिट कमाएगी उतना टैक्स ले पाएंगे हम। कहते हैं कंपनी तो हो सकता है कम प्रॉफिट दिखा दे और टैक्स कम पे करे, तो इसका सॉल्यूशन क्या है सर? सॉल्यूशन एकमात्र एक ही है, ऑडिट। अगर इस कंपनी का ऑडिट करवा दिया जाए, सारी चीज़ें चेकिंग हो जाए, एग्जामिनेशन हो जाए, ठीक है, और जो ऑडिटर है ये अपने opinion, audit report, written report दे दे, उसे पढ़ के गवर्नमेंट को पता चल जाएगा कि हाँ जी कंपनी का क्या ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है, मतलब कि कंपनी ने जो टैक्स पे किया वो सही है या फिर नहीं, ठीक है, या फिर कोई और भी जो अनरिलीज आपके पास में प्रॉफिट वगैरह है, ठीक है, जो आपने नहीं बताया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें भी आपको कैसे पता चल सकती है, इस सारी चीज़ों को ऑडिट से पता लगाया जा सकता है। क्योंकि ऑडिट जो है वो एग्जामिनेशन है। एग्जामिनेशन का मतलब होता है डिटेल चेकिंग। एक एक एंट्री की डिटेल चेकिंग करी जाती है और चेक किया जाता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है या फिर नहीं। तो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एक एग्जाम्पल दिया गवर्नमेंट, दूसरा भी एग्जाम्पल दे सकते हैं शेयर होल्डर्स। कहते हैं शेयर होल्डर कंपनी के तो एक तरीके से ओनर ही है, लेकिन कंपनी चलाने वाले तो मैनेजमेंट है। हो सकता है कि बहुत सारा प्रॉफिट कमाए लेकिन आधा ही शेयर होल्डर को दिया जाए, आधा वो अपने खा जाए, ठीक है। तो कैसे इसे रोका जा सकता है सर? ऑडिट से। ऑडिट से ये पता लगेगा कि सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पूरे का पूरा एक डिटेल चेकिंग होगा, एग्जामिनेशन होगा, जिससे ये पता चलेगा कि एग्जैक्टली कंपनी ने प्रॉफिट कमाया कितना है। फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए कमाए, लेकिन सर शेयर होल्डर को तो पचास हज़ार ही दिखाए गए, ठीक है। तो इससे पता चल जाएगा, जैसे ही ऑडिट करवाते हो पता चल जाएगा कि सर यहाँ पे गलती करी है कंपनी ने, तो ये सारी चीज़ें होती है। तो ऑडिट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बेसिकली, ठीक है, यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए। मैं ये कहूँ कि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर रखा है उससे रिलेटेड कोई डिसीजन लेना है, तो ऑडिट रिपोर्ट ही आपके लिए हेल्प करती है कि कोई डिसीजन लेना है। इसलिए ऑडिट रिपोर्ट बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इन लोगों के लिए। इसलिए आपसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करी जाती है कि आप एग्जामिनेशन प्रॉपर करेंगे, क्योंकि आपकी ऑडिट रिपोर्ट पे देखिए बहुत सारे लोग डिपेंड करते हैं। जैसे ही आपकी ऑडिट रिपोर्ट आती है ये लोग खुश हो जाते हैं, यूज़र्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है, जितने भी यूज़र्स है बेसिकली ये खुश हो जाते हैं कि चलो ऑडिट रिपोर्ट आ गई, एक तरीके से आपके पास में एश्योरेंस आ गई, एक तरीके से गारंटी आ गई, ठीक है, एक तरीके से हमें पता चल गया कि कंपनी के अंदर क्या सही चीज़ें हैं क्या गलत चीज़ें हैं, ठीक है। तो इसलिए आपकी रिपोर्ट की बड़ी बेसब्री से इंतज़ार होता है। अगर आपने इसमें कुछ भी गलती कर दी तो कितने कितने लोग जो है वो डूब जाएंगे, ठीक है। इसलिए आपसे एक्सपेक्टेशन ये रखा जाता है कि आप प्रॉपरली एग्जामिनेशन करेंगे, एक एक चीज़ को अच्छे से देखेंगे और अपना ओपिनियन रिटर्न रिपोर्ट देंगे, जिसे हम ऑडिट रिपोर्ट कहते हैं बेसिकली। ऑडिट रिपोर्ट को और ज़्यादा डिटेल पढ़ने के लिए चैप्टर नंबर एट है आपके पास में। चैप्टर नंबर एट में एकदम डिटेल रिपोर्ट हम देखते हैं कि इस तरीके से रिपोर्ट होती है और इस तरीके से प्रिपेयर होता है बेसिकली। क्लियर है आपके पास में? अच्छा, तो अभी तक मैंने यहीं पे सिर्फ और सिर्फ इतना ही कहा कि सर ऑडिट का मतलब होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हमें देखना है, एग्जामिन करना है, एक एक प्रूफ को अच्छे से चेक करना है, डेटा क्रिएटर सारी चीज़ें उसको एग्जामिन करने के बाद क्या करना होता है, हमें रिटर्न रिपोर्ट तैयार करनी होती है। बेसिकली उसमें हमें ओपिनियन देना होता है कि क्या क्या चीज़ें सही है, क्या क्या चीज़ें गलत है, और उसके बेसिस पे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपना डिसीजन लेते हैं, ठीक है। तो अपना डिसीजन लेना है इसलिए तो आपके ऊपर डिपेंडेंट है कि आप ऑडिट जल्दी से कंप्लीट करिए, अच्छे से एकदम डिटेल वे में एग्जामिनेशन प्रॉपरली करिए, और फिर हम उस ओपिनियन पे बेस हम हमारा डिसीजन ले सकें, ठीक है। ये इतना ही अभी तक समझने की ज़रूरत है, तो आपको इतनी चीज़ें क्लियर है। आ जाइए अब हम चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करते हैं। पहले ऑडिट का मतलब ऊपर ऊपर से हमें समझ आ गया, क्लियर है। तो ऑडिटर बेसिकली ऑडिट करता है और ऑडिट का मतलब हमें ऊपर ऊपर से समझ आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले जो पॉइंट पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर वन के अंदर, वो पॉइंट आता है कि सर चलो ठीक है ऑडिट का मतलब तो हमने समझा, लेकिन ये ऑडिट आया कहाँ से पहले वो समझते, उसके बाद उसका मीनिंग जो है वो डिटेल में पढ़ते हैं। ऑडिट का मीनिंग क्या है उसे डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले ये तो समझ ले कि ये ऑडिट वर्ड जो आप देख रहे हैं, ऑडिट ऑडिट कब से बोल रहे हैं, ये ऑडिट वर्ड जो है वो मतलब नया आया है या फिर बहुत पहले से है, ये चीज़ देखते हैं। मतलब कि ओरिजिन ऑफ ऑडिट, ये ऑडिट आया कहाँ से है और कब से आया है, ये चीज़ हम देखना चाहते हैं। तो सिंपल सा मतलब है यहाँ पे कहता है कि सर ऑडिटिंग जो है ये कोई नया वर्ड नहीं है जो 2023, 24, 25 में आया हो। कहते हैं auditing has existed even in ancient time in many society of the world including India. मतलब कि बहुत पहले के टाइम से ये ऑडिट वर्ड मतलब कि ऑडिटिंग चलता आ रहा है। मतलब कि आजकल का कोई ऑडिटिंग नहीं है कि भाई हमने डिसाइड किया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करना चाहिए और न्यू वर्ड इंट्रोड्यूस कर दिया ऑडिटिंग, तालिया, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत पहले से ये ऑडिटिंग चलता आ रहा है। इवन यहाँ पे कुछ रेफरेंस भी देखने को मिले हैं पास्ट जो बुक्स वगैरह होते हैं उसके अंदर। कहते हैं एक रेफरेंस जो है आपको देखने को मिलता है, कहता है रेफरेंस टू ऑडिटिंग, कहता है is found in Kautilya's Arthashastra जो कि फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर था। उस बुक के अंदर भी ऑडिटिंग का रेफरेंस देखने को मिला, मतलब कि उस टाइम पे भी रेफरेंस, मतलब कि उस टाइम पे भी ऑडिटिंग चलता था। मतलब कि आप सोच सकते हैं कि कोई ऑडिटिंग नया वर्ड नहीं है, फोर्थ सेंचुरी से ही चलता आ रहा है। फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर कौटिल्य के अर्थशास्त्र में ये रेफरेंस देखने को मिला कि वो लोग भी ऑडिटिंग करते थे, ठीक है, वो लोग भी ऑडिटिंग करते थे। उस टाइम पे ऐसा था कि वो फिक्स अकाउंटिंग ईयर को मानते थे, मतलब कि अपने भी ईयर तो फिक्स ही है, ठीक है, तो उस टाइम से फिक्स अकाउंटिंग ईयर चलता आ रहा है। हमने यहाँ पे अभी अप, अपना अकाउंटिंग ईयर क्या है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक, वहाँ पे भी फिक्स अकाउंटिंग ईयर हुआ करता था और उस तरीके से वो अकाउंटिंग करते थे। तो बेसिकली ये पता लगता है कि सर उस टाइम से ऑडिटिंग चलता आ रहा है दोस्त, कोई नया वर्ड नहीं है, कोई 2023, 24, 25 में इंट्रोड्यूस किया हुआ कोई ऑडिट नहीं है, बहुत पहले से चलता आ रहा है। कौटिल्य अर्थशास्त्र में तो उसका रेफरेंस है, मतलब कि उससे पहले भी हो सकता है चलता आ रहा हो, ठीक है। ये तो हमें सबूत मिला कि फोर्थ सेंचुरी से तो चलता ही आ रहा है, वो तो गारंटीड है क्योंकि रेफरेंस मिल चुका है, उससे पहले भी हो सकता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? इसके बाद कहता है कि सर नेक्स्ट पॉइंट, ये जो ऑडिट वर्ड सबसे पहले पढ़ रहे हैं ना, इसके बारे में समझ लो कि ये ऑडिट वर्ड तो नया है। सर अभी अभी कह रहे थे कि सर ऑडिट जो है वो तो बहुत पुराने से चल रहा आ रहा है। हाँ, ऑडिटिंग बहुत पहले से चलता आ रहा है, लेकिन ये जो वर्ड है ना, वर्ड हमने बाद में दिया है, मतलब कि पहले ये जो ऑडिट वर्ड है वो आपके पास में ओरिजिनेट हुआ है ओडायर वर्ड से। मतलब कि ये ऑडिट वर्ड कैसे आया? तो सर एक वर्ड था ओडायर, लैटिन वर्ड है, याद रखिएगा लैटिन वर्ड है ओडायर, उसके बेस पे ये ऑडिट निकल के आया बेसिकली, ठीक है जी। तो ये चीज़ आपके पास में है। अभी कुछ याद नहीं रखना है, अभी तो सिंपल सी मैं जो जितना बता रहा हूँ उतना ही आपको सुनना है बस। याद कितना रखना है वो समरी में मैं लिखवा दूंगा, तो उससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं। अभी सिंपली आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ सुनना है सारी की सारी चीज़ों को, ठीक है। तो कहते हैं ऑडिट जो वर्ड है वो ओरिजिनेट हुआ था एक लैटिन वर्ड जो ओडायर था, ठीक है। इस पे बेस आपके पास में ऑडिट वर्ड निकल के आया, मतलब कि ओडायर वर्ड था जो कि लैटिन वर्ड है, उसके ऊपर से ये वर्ड निकल के आया ऑडिट।
ठीक है। ओडायर वर्ड का मतलब पहले हुआ करता था टू हियर, ठीक है। ओडायर वर्ड का मतलब क्या हुआ था, टू हियर, क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऐसा होता था पहले के ज़माने में कि जब ऑडिट करना होता है तो एक आपके पास में ऑडिट ऑडिटर होता है बेसिकली। ये देख लीजिए, ये ऑडिटर आपके पास में, ठीक है, ये आपके पास में क्या है सर, ऑडिटर है। तो बेसिकली ऑडिटर को ऑडिट करना होता है तो इससे रिलेटेड जो भी ट्रांजेक्शन से रिलेटेड जितना भी जानना होता है तो उन लोगों को, उस ट्रांजेक्शन से रिलेटेड सारे के सारे लोगों को बुलाया जाता है। देख लीजिए, ये बुलाया, ठीक है, ये लोग आ गए वो सारे, ये लीजिए, कहते हैं उन लोगों को बुला दिया। अब यहाँ पे होता कुछ यूँ था कि कहते हैं ऑडिटर को जो जो क्वेश्चन थे, जो जो पूछना था, वो यहाँ से आपको पूछा जाता था बेसिकली, और ये लोग क्या करते थे, ये लोग उसका आंसर देते थे। मतलब कि ऑडिटर, तब के ज़माने में ऑडिटर सिर्फ और सिर्फ इन लोगों को सुनता था, मतलब कि इनको सुनना था और फिर अकाउंटिंग सारी की सारी प्रिपेयर करनी थी, ठीक है। तो तब के टाइम में ऑडिटर जो है वो इन लोगों के सारे के सारे ट्रांजेक्शन को समझता था, सुनता था बेसिकली। उनको पूछा जाता था, वो बताते थे और उनके हिसाब से जो है सारी की सारी अकाउंटिंग प्रिपेयर होती थी। तो बेसिकली तब के ज़माने में सुनना इंपॉर्टेंट था, इसलिए वहाँ पे वर्ड यूज़ होता था ओडायर बेसिकली, ठीक है। जिसका मतलब क्या था, जिसका मतलब था टू हियर, ये याद रखिएगा, एमसीक्यू में पूछा जा सकता है बेसिकली, ठीक है। ये पूरे का पूरा जो टॉपिक है ओरिजिन ऑफ ऑडिट, ये बेसिकली क्वेश्चन इस पे आने के चांसेस है ही नहीं। एमसीक्यू में कभी कभार पूछ लिया तो ठीक है, बाकी इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं है, इसलिए ये इररेलेवेंट टॉपिक है, लेकिन फिर भी एक बार दिया है तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए बेसिकली, ठीक है। इसके बाद थर्ड पॉइंट ये कहता है कि चलो ठीक है, पहले से ऑर्डर वगैरह चलता आ रहा था, मतलब कि ऑडिटिंग बहुत पहले से चलता आ रहा था, रेफरेंस भी आपने बताया फोर्थ सेंचुरी से चलता आ रहा था, ठीक है, लेकिन एक प्रॉपर वर्ड, एक प्रॉपर रूल के साथ हमने ऑडिटर कब अपॉइंट किया, तो कहते हैं फर्स्ट ऑडिटर एकदम रूल के साथ अगर अपॉइंट हुआ था तो कहते हैं फर्स्ट ऑडिटर जनरल अपॉइंट हुआ था ऑफ द इंडिया, कहते हैं ब्रिटिश इंडिया 1860 के अंदर अपॉइंट हुआ था बेसिकली, ठीक है, जिनके पास दोनों फंक्शन से अकाउंटिंग और ऑडिटिंग फंक्शन, क्लियर है आपके पास में। तो ये सिंपली रेफरेंस है बेसिकली, ये छोटी मोटी चीज़ें पास्ट हिस्ट्री वगैरह है, इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस तो है ही नहीं आपके पास में, ठीक है। इसमें क्या ही याद रखना, इसमें कोई लॉजिक बनता भी नहीं है, वरना भी कुछ समझा है, इसमें कुछ समझाना होता ही नहीं है, ठीक है। तो ये सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। इसके बाद लॉ के अंदर पढ़े होंगे कि करंटली प्रेजेंटली जैसे कि हमारा इंडिया एकदम इंडिपेंडेंट बन चुका है, तो कहते हैं कि आपके पास में सी एन ए जी, अभी करंटली सी एन ए जी जिसे हम फुल फॉर्म में कहते हैं controller and auditor general of the India, कहता है गवर्नमेंट के रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर का क्या करते हैं, ऑडिट करते हैं। तो गवर्नमेंट के रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर का ऑडिट कौन करता है, सी एन ए जी। लेकिन दूसरी कंपनी है तो उसके लिए तो आप है ही चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है, क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो वो चीज़ें हो जाती है। तो कहते हैं गवर्नमेंट का ऑडिट कौन करता है, C N A G, controller and auditor general of the India. अच्छा, सी एन ए जी एक तरीके की पोस्ट है जहाँ पे एक पर्सन होता है, ठीक है। जब भी हम ये वर्ड पूछ जब रीड करते हैं सी एन ए जी तो हमें लगता है कोई ग्रुप ऑफ पर्सन होगा, मतलब कि एकदम बड़ी बड़ी टीम होगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक पर्सन का पोस्ट है बेसिकली, ठीक है। जैसे कि एस सी पी हो गया आपके पास में, ठीक है, एस सी पी, तो ये जो आपके पास में बेसिकली पुलिस के अंदर एक तरीके से पोस्ट होती है, बेसिकली वैसे ही एक पोस्ट है आपके पास में, control and auditor general of the India, ठीक है। तो कोई ग्रुप ऑफ पर्सन या फिर कोई टीम वर्क होगा, ऐसा कुछ समझ के मत बैठना। ये controller and auditor general basically एक तरीके की पोस्ट है जो कि गवर्नमेंट के हिसाब से यहाँ पे अपॉइंटमेंट होती है और उनके रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर का ऑडिट यहाँ पे किया जाता है। लेकिन ये इंडिपेंडेंट होती है, ये ज़रूरी है, मतलब कि किसी भी तरीके का कोई दबाव नहीं होता इन पे, एकदम इंडिपेंडेंटली। अगर कोई गवर्नमेंट से गलती हुई है, कोई यहाँ पे रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर छुपाया गया है, तो उसे आपको प्रॉपरली दिखा देना है, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट पर्सन हैं, ठीक है, एकदम गवर्नमेंट से इंडिपेंडेंट है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गवर्नमेंट से डरना है आपको, डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ कहा आता है कि कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए सर, ऑडिटिंग करने के लिए, किसकी, गवर्नमेंट के रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर की, ठीक है जी, ये चीज़ हो जाती है। और आई सी आई 1949 बस यार याद रखिए आपके पास में कब एस्टेब्लिश हुआ था आई सी ए आई, कहता है 1949, ये तो बच्चे बच्चे को पता होता है और यह पता होना भी चाहिए 1949, ठीक है जी। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। तो टोटल इतने पॉइंट्स है आपके पास में, बस इसमें से क्वेश्चन तो आना ही नहीं है बेसिकली, आएगा तो कुछ टॉपिक मैं लिखवा देता हूँ, कुछ सैम्पल वर्ड्स आपको लिखवा देता हूँ, बस उतना ही याद रखिएगा, उससे ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं बेसिकली आपके पास में, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ कीवर्ड्स आपको लिखवा देता हूँ, बस उतना ही ये रीड करिएगा। ओरिजिन ऑफ ऑडिट में कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है क्योंकि उस पर क्वेश्चन आने के चांसेस ही नहीं है बेसिकली। लिखिए मेरे साथ आपके पास में, लिखना कैसे है पहले बता दूँ, एक मिनट के लिए रुक जाइए, मैं पूरा सेंटेंस लिख दूँ उसके बाद आप उस चीज़ को लिखेंगे, ठीक है। पहले मेरे साथ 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 नहीं लिखेंगे बेसिकली, मैं सेंटेंस को लिख दूँ उसके बाद उस सेंटेंस को आप लिखेंगे, ठीक है। हो सकता है कुछ चेंजेस करवाने पड़े इसलिए, तो पूरा सेंटेंस कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप लिखेंगे। कहते हैं सबसे पहला पॉइंट तो हम याद रखेंगे सर रेफरेंस, जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर देखने को मिला था। तो कहते हैं रेफरेंस ऑफ ऑडिट, कहता है रेफरेंस ऑफ ऑडिट, बस इतना ही लिखना है और आपको इस तरीके से एरो कर देना है बेसिकली, और लिख देना है कि कौटिल्यस अर्थशास्त्र फोर्थ सेंचुरी बीसी आपके पास में। तो कहते हैं कौटिल्यस, कौटिल्यस अर्थशास्त्र, ठीक है, कौटिल्यस अर्थशास्त्र कौटिल्य के अर्थशास्त्र जो कि आपके पास में था इवन इन, आपके पास में बस इतना ही लिखिए ना, कौटिल्य अर्थशास्त्र फोर्थ सेंचुरी बीसी, बस फोर्थ सेंचुरी बीसी, बस इतना ही याद रखना है। तो फर्स्ट पॉइंट में आपको इतना याद रखना है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र जो फोर्थ सेंचुरी बीसी में हुआ करता था, मतलब कि बनाया गया, तो उसके अंदर ऑडिट का रेफरेंस देखने को मिला था, ठीक है, ऑडिट का रेफरेंस उसके अंदर देखने को मिला था। इसके बाद कहते हैं नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट क्या कहते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आपके पास में कहते हैं कि चलो ये तो ठीक है, अब ऑडिट वर्ड जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, तो कहता है वो ऑडिट वर्ड, ठीक है, audit word originated, originated from Latin word आपके पास में, ठीक है, फ्रॉम एक लैटिन वर्ड है, क्या वर्ड है, लैटिन वर्ड है, और वो वर्ड क्या है, वर्ड है आपके पास में ओडायर। ये स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं करना, दूसरी कहीं जगह स्पेलिंग मिस्टेक होती है तो चल जाता है एक बार के लिए, लेकिन यहाँ पे आपके स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होने, जहाँ पे पर्टिकुलर वर्ड है इसमें स्पेलिंग मिस्टेक नहीं चलेगी, ठीक है। कहता है ओडायर आपके पास में, ठीक है, ओडायर जिसका मीनिंग होता है टू here, तो यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दीजिए टू here बस। और यहाँ पे ध्यान रहे, normal student H E R E लिख के आ जाते, यहाँ पे ध्यान रखिए spelling H E A R है, सुनना मतलब कि, ठीक है, एच ई आर ई नहीं है, एच ई ए आर, ये वर्ड ध्यान रखना, एच ई आर का मतलब होता है सुनना, ठीक है। तो टू here आपके पास में, क्लियर है। इसके बाद आपके पास में नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या बनता है, कहता है नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ। नेक्स्ट पॉइंट, इसके बाद मैंने पढ़ा है कि फर्स्ट ऑडिटर जनरल जो है ऑफ द इंडिया वो अपॉइंट हुआ था 1860 के अंदर, ब्रिटिश इंडिया बेसिकली। तो कहता है first auditor general, first auditor general of India, first auditor general of the India कहता है appointed, appointed in British India, British India 1860। बस याद रखने के लिए इतना सफिशिएंट है, 1860। लो जी, कहते हैं कि जो आपके पास में First auditor general of the India है, वो अपॉइंट कब हुआ था? 1860 के अंदर ब्रिटिश इंडिया के अंदर अपॉइंट हुआ था। अच्छा, ये तो तब की बात हो गई सर, अब तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट इंडिया हो चुका है। तो कहता है उसके अंदर प्रेजेंटली कौन ऑडिटर है? तो कहते हैं प्रेजेंटली उसके अंदर आपके पास में ऑडिटर देखने को मिलता है, वो है प्रेजेंटली आपके पास में presently control and auditor general of the India, जिसे शॉर्ट में सी एन ए जी कहते हैं, ठीक है, सी एन ए जी आपके पास में कहा जाता है। वो क्या है सर? रिस्पॉन्सिबल है गवर्नमेंट के रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर का ऑडिट करने के लिए, ठीक है। तो आपके पास में controller and auditor general, presently controller, controller and auditor general, controller and auditor आपके पास में जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया आपके पास में इज़ रिस्पॉन्सिबल, या फिर आपके पास में ये इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है फॉर दी आपके पास में ऑडिटिंग ऑफ दी कौन है, गवर्नमेंट के रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर, ठीक है। तो यहाँ पे साथ साथ ही लिखे ना, एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी ये भी याद रखना ही है, इज़ एन इंडिपेंडेंट अथॉरिटी, ठीक है। तो is an independent authority for, या फिर रिस्पॉन्सिबल इस तरीके से लिखे, रिस्पॉन्सिबल फॉर, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल फॉर आपके पास में responsible for auditing of government receipts and expenditures, receipts and expenditures आपके पास में, ठीक है। लो जी, पॉइंट खत्म हो जाता है। बस एक पॉइंट तो आपके पास में जो आई सी आई 1949, ये तो बच्चे बच्चे को पता है, मान के चलते हैं, ठीक है, इसमें तो कुछ याद रखने वाली बात नहीं, हर एक को पता होना ही चाहिए ऑब्वियसली। आपके पास में जहाँ पे कोर्स आप पढ़ रहे हैं, अगर उस इंस्टीट्यूट का आपको एस्टेब्लिशमेंट ही नहीं पता तो तो फिर गलती है, ये तो याद होना ही चाहिए हर एक को, ठीक है। तो मेन आपके पास में चार पॉइंट हो जाते हैं, पांचवा तो जनरल पॉइंट है, हर एक को याद रहता है, ठीक है। तो ये आपके पास में मेन आपके पास में चार पॉइंट हो जाते हैं। फिर से एक बार आपके पास में अगर जल्दी से रिवाइज करें तो कहता है ऑडिट कोई नया वर्ड नहीं है, इसका रेफरेंस तो बहुत पुराने से चलता आ रहा है। कहते हैं कौटिल्य के अर्थशास्त्र जो कि फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर था, उसके अंदर भी इसका रेफरेंस देखने को मिला था, ठीक है। इसके बाद दूसरा कहता है ऑडिट वर्ड जो है वो ओरिजिनेट कहाँ से हुआ, कहता है एक लैटिन वर्ड है ओडायर, वहाँ से आपके पास में ये ओरिजिनेट हुआ था। ओडायर वर्ड का मतलब निकल के आता है टू हियर, सुनना बेसिकली, ठीक है। तीसरा कहता है फर्स्ट ऑडिटर जनरल जो है वो अपॉइंट हुआ था ब्रिटिश इंडिया 1860 के अंदर, और अभी प्रेजेंटली कहता है C N A G controller and auditor general of the India, जो कि इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है, वो आपके पास में रिस्पॉन्सिबल है किस चीज़ के लिए, कहता है गवर्नमेंट के रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर के ऑडिट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे चार पॉइंट हो जाते हैं आपके पास में क्लियर। ये बड़ा ही जनरल पॉइंट है, मतलब कि बड़ा ही थोड़ा सा इररेलेवेंट पॉइंट जैसा है, ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है बेसिकली। अब मेन जो क्वेश्चन यहाँ पे जो चैप्टर स्टार्ट होता है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, meaning and nature of audit. कहता है meaning and nature of audit basically, ठीक है। तो meaning and nature of audit basically यहाँ पे स्टार्ट होने जा रहा है और यहीं से आपके पास में ये चीज़ शुरू हो जाती है, ठीक है। तो चलिए अब मीनिंग देखें तो मीनिंग का मतलब वही मैंने जो कहा कि ऑडिट क्या है, तो ऑडिट एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है। ये वर्ड आपके पास में नया पढ़ने को मिला। मैंने स्टार्टिंग में एक सिंपल सी लैंग्वेज में ऑडिट का मतलब समझा है, वो वापस एक बार रिपीट करूँ तो कहता है ऑडिट क्या है, एक एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, ठीक है। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन किसकी, किसी भी एंटिटी की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का हम क्या करते हैं, एग्जामिनेशन करते हैं। ऑडिट कौन करता है सर, ऑडिटर। तो हम एज एन ऑडिटर ऑडिट करते हैं, और ऑडिट का मतलब क्या है, कहता है ऑडिट जो है एक तरीके का एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का। किसकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, कहता है किसी भी एंटिटी की जिसका भी आपको ऑडिट करना है। तो एंटिटी के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का एग्जामिनेशन करते हैं और उससे हम क्या करते हैं सर, ओपिनियन देते हैं बेसिकली। हम क्या करते हैं सर, ओपिनियन देते हैं। तो इसी का नाम है ऑडिट। अगर प्रॉपर मीनिंग, प्रॉपर डेफिनेशन अगर आप पढ़ें तो थोड़ी सी डिटेल डेफिनेशन है। ये जो मैंने पढ़ा है वो तो इसमें आना ही आना है, मैंने मार्किंग भी दिखाया, लेकिन थोड़ी सी डिटेल है। क्या कहता है, कहता है एक ऑडिट जो है इसका मतलब क्या होता है। ऑडिट का मतलब होता है एग्जामिनेशन तो करना ही है, लेकिन इंडिपेंडेंटली करना है। इंडिपेंडेंट वर्ड का मतलब क्या होता है सबसे पहले वो समझते हैं, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट का मतलब होता है, ये हमारे पास में आपको नोट्स या हैंड रिटन तैयार करना है, जो कि मैं तैयार करके आया हूँ आपके पास में, ठीक है। साथ साथ आपको ये नोट्स भी अलग प्रिपेयर करते चलने हैं। कहता है meaning and nature of the audit में कुछ चीज़ें हम लिखते हैं, ठीक है, और जो चीज़ें यहाँ पे है वो अंडरस्टैंडिंग पर्पज़ के लिए, मतलब कि इस पे क्वेश्चन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है, वो आपको देखने को मिलेंगे। कहता है ऑडिट क्या है सर, ऑडिट जो है वो एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, किसी भी एंटिटी का, ठीक है, जिसको हमें एग्जामिन करना है और हमें रिटर्न रिपोर्ट देना होता है बेसिकली, उसके अंदर हमें ओपिनियन देना होता है।
बस यहाँ पे सर एक वर्ड देखने को मिला कि एग्जामिनेशन जो है वो इंडिपेंडेंट होना ज़रूरी है। एग्जामिनेशन जो है वो इंडिपेंडेंट होना ज़रूरी है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। कहता है इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है सर? इंडिपेंडेंट का मतलब वही जो आप समझते हैं, कहता है कि किसी के दबाव में आए बिना। बेसिकली इंडिपेंडेंट वर्ड का मतलब क्या है तो आपको अनबायस रहना है। क्या रहना है सर? अनबायस। बेसिकली इंडिपेंडेंट का मतलब क्या हुआ? अनबायस, कि किसी के भी दबाव में, किसी के भी बातों में आए बिना। इंडिपेंडेंट का मतलब ऑडिट की लैंग्वेज में कहते हैं कि आपको इंडिपेंडेंट रहना है in mind and and in appearance, in mind and in appearance, मतलब कि दिमाग से भी इंडिपेंडेंट रहना है और दिखना भी इंडिपेंडेंट ही है, दोनों चीज़ें एंड है, ठीक है, एंड है, ध्यान रखिएगा कि आपको माइंड से भी इंडिपेंडेंट रहना है और अपीयरेंस भी इंडिपेंडेंट ही रहना है, मतलब कि दिखना भी इंडिपेंडेंट, ये दोनों चीज़ें आपके पास में होना ज़रूरी है एज एन ऑडिटर, ठीक है। और इसी तरीके से एग्जामिनेशन करेंगे फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, इंडिपेंडेंट नहीं होंगे तो काम नहीं चलेगा, ठीक है। अब इंडिपेंडेंस वर्ड को ज़्यादा अच्छे से समझाने के लिए हमारे पास में यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं। कहते हैं देखिए एग्जाम्पल आपके पास में सबसे पहला एग्जाम्पल आता है कि सबसे पहला एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि आपके एक ब्रदर है, ठीक है, आपके कौन है, ब्रदर है, जिन्होंने आपको ऑफर किया। आप कौन है, एक आप क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है। ब्रदर ने आपको ऑफर किया है, क्या चीज़ ऑफर करी? ऑफर कहते हैं कि आपके ब्रदर ने आपको ऑफर किया है, ठीक है, आपको ब्रदर ने आपको ऑफर किया बेसिकली। लीजिए आपके ब्रदर ने ऑफर किया आपको, आप कौन है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है, और ऑफर क्या किया, कहता है कि ब्रदर की जो एंटिटी है उसके अंदर आप ऑडिट करें, ठीक है। तो कहता है ऑफर किया है audit work, audit work of entity. Entity किसकी, आपके ब्रदर की ही एंटिटी है, और जिसका ऑडिट आपको करना है, बेसिकली आपको ये काम दिया गया है। बताइए यहाँ पे आप इंडिपेंडेंट रह पाएंगे? इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है कि आपको दिमाग से भी इंडिपेंडेंट ही रहना है, किसी के बातों में नहीं आना है, किसी के दबाव में नहीं आना है, अपना ओपिनियन जो है वो इंडिपेंडेंटली देना है। मतलब कि ओपिनियन इंडिपेंडेंट देने का मतलब क्या है कि फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन में कहीं मिस्टेक आपको देखने को मिली तो आपको ओपिनियन में बताना है कि यहाँ पे मिस्टेक है बेसिकली। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम देखें कि आपके ब्रदर ने ऑफर किया है ऑडिट वर्क करिए वो एंटिटी का, एंटिटी आपके ब्रदर की ही है और आपको एज ए ऑडिटर काम करना है, क्या यहाँ पे आप एज एन ऑडिटर काम कर सकते हैं? आंसर is big no, आप नहीं कर पाएंगे। क्यों सर? क्योंकि सीधी सी बात है, क्या यहाँ पे आप इंडिपेंडेंट रह पाएंगे? सबसे पहले तो देखिए इंडिपेंडेंट इन माइंड कहता है, एक रिक्वायरमेंट है वही नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपके जो एंटिटी की ऑडिटिंग करने जा रहे हैं वो एंटिटी है किसकी सर, रिलेटेड पर्सन की, ब्रदर है आपके, ठीक है। और लॉ के अंदर जो ऑडिट एंड ऑडिटर चैप्टर पढ़े उसके अंदर तो डिटेल पढ़ते हैं आपकी, कहाँ पे आप ऑडिटर बन सकते हैं कहाँ पे नहीं। वहाँ पे एक चीज़ पढ़ी होगी कि सर रिलेटेड पर्सन की जो यहाँ पे कंपनी के अंदर अगर कोई मेन सीट पे अगर रिलेटेड पर्सन है तो उस कंपनी के आप कभी भी ऑडिटर नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप जो है इंडिपेंडेंस इन माइंड नहीं रह पाएंगे। सीधी सी बात है, देखिए आप नॉर्मली समझिए कि आप एंटिटी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एग्जामिनेशन कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे आपको बड़ी एक मिस्टेक मिली, फॉर एग्जांपल वन करोड़ रुपीस का यहाँ पे फ्रॉड देखने को मिला और पता चला कि इस फ्रॉड के अंदर आपके ब्रदर ही इन्वॉल्व है। क्या ये चीज़ आप अपने ऑडिट रिपोर्ट में बताएंगे? ऑब्वियसली नो, क्योंकि आपके रिलेटेड पर्सन है, रिलेटेड पर्सन के बारे में ऑब्वियसली वो चीज़ आप छुपा सकते हैं। यहाँ पे इंडिपेंडेंट इन माइंड नहीं रह पाएंगे आप, इसलिए यहाँ पे तो लॉ ही मना कर देता है कि आप यहाँ पे तो ऑडिट कर ही नहीं सकते। लेकिन अगर मान लीजिए किसी लॉ के हिसाब से आप ऑडिट कर भी सकते, लेकिन वहाँ पे इंडिपेंडेंट इन माइंड और अपीयरेंस नहीं है, तो ऑडिटिंग आपको क्या कहता है, ऑडिट सब्जेक्ट आपको ये एडवाइस करता है कि वो वर्क भी आपको नहीं लेना चाहिए। फॉर एग्जांपल दूसरा एग्जांपल देखिए, कहते हैं कि इस बार आपके ब्रदर नहीं, आपके कोई फ्रेंड है जिन्होंने आपको ऑफर किया है, ठीक है। आप कौन है? आप वापस से वही चार्टर्ड अकाउंटेंट है, क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट, और आपके फ्रेंड ने आपको ऑफर किया है कि आप ऑडिट वर्क करेंगे, ठीक है, आप ऑडिट कीजिए, ऑडिट वर्क ऑफ एंटिटी। अब फ्रेंड रिलेटिव की कैटेगरी में तो आता नहीं है, ठीक है, फ्रेंड मतलब कि फ्रेंड, कोई रिलेटिव तो है नहीं, तो कहते हैं रिलेटिव तो नहीं है, मतलब कि यहाँ पे तो आप ऑडिट कर सकते हैं, लेकिन आपको खुद को एज अ प्रोफेशनल पर्सन है आप, ऑडिट आपसे यहाँ पे एक ही चीज़ कहता है, क्या आप यहाँ पे इंडिपेंडेंटली वर्क कर पाएंगे? इंडिपेंडेंट के मतलब कि माइंड भी आपका इंडिपेंडेंट ही रहना चाहिए, मतलब कि जो ओपिनियन देंगे इंडिपेंडेंटली दीजिए, आप खुद की सोच से देने चाहिए, और अपीयरेंस भी आपका होना चाहिए इंडिपेंडेंट, ठीक है। चलो ठीक है कि आपने एक बार के लिए सोचा कि सर भले ही फ्रेंड है लेकिन मैं इंडिपेंडेंटली ईमानदारी से काम करूंगा पूरी की पूरी तरह, तो कहते हैं कि आप माइंड से तो चलो इंडिपेंडेंट हो गए, लेकिन इन अपीयरेंस का क्या मतलब कि क्या दिखेंगे आप इंडिपेंडेंट? आंसर is no. कोई थर्ड पार्टी है जो कंपनी के यहाँ पे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है फॉर एग्जांपल, वो क्या देखेंगे? वो देखेंगे कि आप और ये पर्सन जो कंपनी चला रहा है ये दोनों तो सर फ्रेंड है, ठीक है, और ऑब्वियसली कोई गलती मिली तो दोनों तो दोस्त ही है ना, कोई गलती छुपा भी सकता है, मतलब कि थर्ड पार्टी की नज़रिए से आप क्या है सर, इंडिपेंडेंट इन माइंड हो सकते हैं लेकिन अपीयरेंस नहीं लग रहे। हो सकता है कि आप अपीयरेंस भी हो सकते, ठीक है, आपके पास में independent in mind and appearance आपके हो सकता है आप हो, लेकिन सर थर्ड पार्टी के नज़र में आप अपीयरेंस नहीं हो पाएंगे, क्योंकि थर्ड पार्टी को ऐसा लगता है कि सर ये तो आपका फ्रेंड ही है, ठीक है, ये तो कुछ भी फ्रॉड वगैरह कर सकते हैं, मिलीभगत हो सकती है आपके पास में, तो यहाँ पे अपीयरेंस की कमी रहेगी, ठीक है। तो कहता है कि सर इंडिपेंडेंस इन माइंड, जिसे डिटेल में ये चैप्टर नंबर 11 में आपको पढ़ने को मिलेगा, ये दोनों वर्ड का डिटेल, ठीक है। बस यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ थोड़ी सी चीज़ें थी तो मैंने आपको बता दिया। कहता है कि सर इंडिपेंडेंट आपको माइंड से ही रहना है और अपीयरेंस से भी रहना है, ठीक है। माइंड से मतलब कि आपके पास में रिलेटिव के कोई भी प्रेशर नहीं होना चाहिए, आप अपने तरीके से जो है इसका ओपिनियन देंगे। और इन अपीयरेंस का मतलब होता है कि थर्ड पार्टी को दिखना भी चाहिए कि आप एज एन इंडिपेंडेंट पर्सन आप यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन कर रहे हो और ओपिनियन दे रहे हो बेसिकली, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं, यहाँ पे हम एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं। कहते हैं कि ऑडिट जो है एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है। इंडिपेंडेंट वर्ड का मतलब हमें समझ आ गया। ऑडिट जो है एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है किस चीज़ का सर? फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे गलती से भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट मत लिखना, हालांकि दोनों एक ही चीज़ जैसी होती है, लेकिन जब हम डेफिनेशन लिखते हैं डेफिनेशन, तो यहाँ पे देखिए आपके पास में इस तरीके से कोमा होता है। इसके अंदर इस कोमा का मतलब होता है कि इसके अंदर जो भी लिखा गया एज it is लिखना पड़ता है एग्जाम में, ठीक है। Definition basically as it is ही लिखनी पड़ती है, जो वर्ड यूज़ है वही लिखना पड़ेगा। तो कहता है audit is an independent examination है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन किसकी हो सकती है? कोई भी एंटिटी, आप जिस भी एंटिटी का आप एग्जामिनेशन कर रहे हैं, बेसिकली ऑडिट करना चाहते हैं कोई भी एंटिटी का, ठीक है, जिस भी एंटिटी का आप फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का एग्जामिनेशन करें, इंडिपेंडेंटली करना है बेसिकली, ठीक है। तो वापस से एक बार सर कहता है audit and audit is an examination, लेकिन कैसा सर? इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन। तो कहता है an audit is an independent examination of financial information, लेकिन किसकी सर? ऑफ एनी एंटिटी, कोई भी एंटिटी। एंटिटी में ध्यान रखिए सर, कोई प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है या फिर एनजीओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एनपीओ जिसे हम कहते हैं, एनजीओ कह सकते हैं, तो उसकी भी ऑडिटिंग हो सकती है, ध्यान रखिएगा सर। एक एग्जाम्पल और कहते हैं कि सर चलो ठीक है, आपके पास में ये एग्जाम्पल हो गया, एक और एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा। कहते हैं एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर थ्री, ठीक है सर जी, एग्जाम्पल नंबर थ्री, ये बट आपके पास में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा बिकॉज इंडिपेंडेंस के अंदर नहीं है। ये आपके पास में जो मैं देने जा रहा हूँ ये एंटिटी के बारे में, ठीक है। कहते हैं कि सर चलो ठीक है, आपके पास में एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। चलो कहते हैं सर जी आपके पास में एंटिटी है कोई, कोई क्या है सर? एंटिटी है, बेसिकली नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है ये। कौन है? नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एनपीओ। और ये इसके बारे में आप फाउंडेशन लेवल से पढ़ के आ रहे हैं कि सर एनपीओ का मतलब होता है, बेसिकली एनपीओ का मतलब ये होता है कि जो प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रहे हैं, जो प्रॉफिट के लिए वर्क नहीं कर रहे हैं बेसिकली। तो एनपीओ को गवर्नमेंट ने कहा फॉर एग्जांपल कि आपको यहाँ पे क्या करना है सर, ऑडिट करना है। तो क्या एनपीओ का ऑडिट ज़रूरी है? क्या एनपीओ को भी ऑडिट करना ज़रूरी है? क्योंकि एनपीओ का कहना है कि सर गवर्नमेंट सरकार, हम तो कोई प्रॉफिट के लिए काम कर नहीं रहे, तो हमें क्या ऑडिट करवाने की ज़रूरत। गवर्नमेंट का कहना है कि सीधी सी बात है, देखिए ऑडिट हर एक कंपनी को करना है। तो क्या एनपीओ मतलब कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन कोई है, क्या इसका भी ऑडिट होगा? आंसर is yes, इसका भी ऑडिट आपके पास में होगा, ठीक है, इसका भी ऑडिट आपके पास में होगा। क्यों सर? सिंपल सा मतलब है, देखिए समझिए, कहते हैं कि सर ऑडिट क्या है, एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का किसी भी एंटिटी का, ठीक है, उसकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का एग्जामिनेशन करना है। एग्जामिनेशन बेसिकली ऑडिट करना क्यों होता है, मैंने बताया सर कि ये यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि कहीं फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में कहीं कोई गलती तो नहीं है, कहीं कोई चीज़ों को छुपाया तो नहीं जा रहा है। अब देखिए समझिए कि भले ही ये एनपीओ है, कोई कंपनी एनपीओ है, लेकिन फ्रॉड होने के चांसेस है कि नहीं सर? बिल्कुल है। कोई चीज़ कमा रहा है फॉर एग्जाम्पल, हालांकि प्रॉफिट मोटिव नहीं है, लेकिन काफ़ी सारी अर्निंग तो करेंगे। अब एनपीओ का मतलब क्या होता है कि जितना भी हम कमाते हैं वो इसी पर्पस के हिसाब से इसी एंटिटी में यूज़ करते हैं, कोई भी घर नहीं ले जाता पैसा। लेकिन सर ऐसा भी तो हो सकता है कि इस कंपनी ने पचास लाख रुपए कमाए और दिखा दिया कि चालीस लाख रुपए ही कमाए, दस लाख रुपए छुपे तरीके से जो है वो अपने जेब में डाल दिए, ठीक है। तो ऑडिट तो हर एक कंपनी के लिए, चाहे आपका प्रॉफिट मोटिव है या फिर नहीं, हर एक कंपनी का हो सकता है, ठीक है। लेकिन सर कहते हैं ऑडिट हर एक कंपनी को करवाना ही चाहिए। आंसर is ऐसा मैंडेटरी नहीं है। ऑडिट एक वॉल्यूंटरी एक्ट है, आप चाहे तो ऑडिट करवाइए, ना चाहे तो मत करवाइए। लेकिन कहते हैं कि सर फॉर द पर्टिकुलर आपके पास में लिमिट तक, कहते हैं किसी लिमिट को यहाँ पे फिक्स करा गया है, लिमिट यहाँ पे नहीं है बेसिकली, तो याद नहीं रखना है। लॉ के अंदर तो बेसिकली पढ़े होंगे, अगर लिमिट आएगी दूसरे चैप्टर्स में तो हम देखेंगे, इस चैप्टर के अंदर कोई लिमिट नहीं है आपके पास में, ठीक है। कहते हैं कि पर्टिकुलर लिमिट डाली है, वैसे नॉर्मली लिमिट डाली गई है लेकिन आपके सिलेबस में नहीं डाली गई, ठीक है। नॉर्मली लिमिट किस तरीके से, लिमिट कुछ इस तरीके से आपके पास में, कहते हैं कि सर प्रॉफिट का एक लिमिट डाल दिया, ठीक है। आपके पास में कोई मान लेते हैं आपके पास में सर बेसिकली टर्नओवर का लिमिट डाल दिया, तो कहते हैं गवर्नमेंट ने कुछ लिमिट डाली है, फॉर एग्जांपल प्रॉफिट इतने तक, इतने तक टर्नओवर अगर आपका एक्सीड नहीं करता है, ठीक है, तो ऑडिट जो है वो वॉल्यूंटरी एक्ट है।
लेकिन जैसे ही इसको आप पार कर गए, ऑडिट आपके लिए मैंडेटरी हो जाएगा कि कंपलसरी आपको ऑडिट करवाना ही करवाना है, ठीक है। तो वैसे तो ऑडिट क्या है सर, वॉल्यूंटरी एक्ट है आपके पास में बेसिकली। ऑडिट जो है एक तरीके से वॉल्यूंटरी एक्ट है, इसके लिए कोई आपको कंपलसरीनेस नहीं है, आप वॉल्यूंटरी, आप चाहे तो ऑडिट करवाइए, ना चाहे तो मत करवाइए। लेकिन अगर लिमिट को, जो लॉ ने बताई गई लिमिट को अगर आप पार करेंगे तो फिर आपके लिए क्या बन जाएगा सर, ऑडिट जो है कंपलसरी बन जाएगा। इतनी चीज़ें आपके पास में क्लियर है। तो कहता है ऑडिट जो है एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन का, कोई भी एंटिटी का, ऑफ एनी एंटिटी, चाहे वो प्रॉफिट ओरिएंटेड है और नॉट, ठीक है, चाहे आप प्रॉफिट ओरिएंटेड है या फिर नॉट प्रॉफिट ओरिएंटेड है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ऑडिट किसी भी एंटिटी का हो सकता है, एक इंडिपेंडेंट एक्ट है। लेकिन अगर लिमिट को पार कर गए तो क्या हो जाएगा सर, मैंडेटरी हो जाएगा। तो कहता है किसी भी एंटिटी का हो सकता है, प्रॉफिट ओरिएंटेड है नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। And irrespective of its size, छोटी कंपनी है बड़ी कंपनी, इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अरे भाई फ़र्क क्या ही पड़ेगा, मैंने क्या कहा, ऑडिट का पर्पस क्या होता है, कहीं कोई फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन में गलती है या फिर नहीं, कोई फ्रॉड है या फिर नहीं, ये जानना। तो इससे सिंपल मतलब समझिए ना कि प्रॉफिट ओरिएंटेड है नहीं है, साइज छोटी है बड़ी है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता बेसिकली, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सीधा सा मतलब है कि आपको फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन से फ़र्क पड़ता है, तो इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना है कि आप प्रॉफिट ओरिएंटेड है नहीं है, चाहे आपकी साइज़ छोटी है बड़ी है, लीगल फॉर्म आपकी कैसी है, बड़ी लेवल पे काम कर रहे हैं छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता बेसिकली, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो कहता है व्हेन सच एन एग्जामिनेशन, जब ऐसे एग्जामिनेशन को कंडक्ट किया जाता है कौन से पर्पज़ के लिए, with a view to expressing an opinion, opinion देने के लिए ऐसा कोई एग्जामिनेशन किया जाता है, उसे ही हम कहते हैं ऑडिट। तो ऑडिट बेसिकली क्या है सर, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है of financial information of any entity, चाहे वो प्रॉफिट ओरिएंटेड है या फिर नहीं, वेदर प्रॉफिट ओरिएंटेड और नॉट. एंड एंड सर और भी चीज़ें हैं, कहता है irrespective of its size and legal form, size और लीगल फॉर्म का भी कोई मतलब नहीं निकल के आता, उसका भी कोई रेलिवेंस नहीं है, किसी भी एंटिटी का आप ऑडिट कर सकते हैं, ठीक है। कहता है कि when such an examination is conducted, जब ऐसा एग्जामिनेशन हम कंडक्ट करते हैं, when such an examination is conducted with a view to expressing an opinion, तो कहते हैं कि इसे ही हम क्या कहते हैं, ऑडिट कहते हैं बेसिकली, ठीक है। तो डेफिनेशन को आप मिनिमम टेन टाइम्स रीड करिए, ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी। याद करने के लिए कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं करनी होती। देखिए जो चीज़ याद नहीं रहती आप उसे लिखते चलिए, बस लिखते चलना है, बोलते चलना है, लिखते चलना है, बोलते चलना है, बस याद ऑटोमेटिकली हो जाएगा। याद करने के लिए कोई ट्रिक नहीं होती।
उसे सिर्फ बार बार रीड करते चलना होता है, बस काम खत्म। एक दो बार लिख दे ले, ठीक है, एक दो बार उसे लिख डालिए, दो तीन बार और रीड कर दीजिए, ठीक है, तो काम खत्म हो जाएगा। दस पंद्रह बार रीड कर दीजिए, काम खत्म। और ऐसी छोटी सी डेफिनेशन को पढ़ने के लिए कितना ही वक्त लगेगा, कोई वक्त नहीं लगता, ठीक है, सिंपल सा है। तो कहता है audit is an independent examination of financial information of any entity whether profit oriented और not and irrespective of its size और legal form when such an examination is conducted with a view to expressing an opinion thereon. ठीक है, इसे ही हम क्या कहते हैं सर, ऑडिट कहते हैं। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने बताई कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर और प्रेजेंट करने का काम किसका है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है सर, ऑलवेज मैनेजमेंट की, मतलब कि एंटिटी की। तो मैनेजमेंट ऑफ एंटिटी ऐसा वर्ड यूज़ होता है। तो कहते हैं ऑलवेज मैनेजमेंट की है, ठीक है। हाँ, वो किसी के हेल्प लेना चाहे तो करिए, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी रहेगी कि आप पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर कर लीजिए। क्लियर है आपके पास में? तो सर ऑडिटर का काम क्या होता है? ऑडिटर का काम इसे ऑडिट करना, मतलब कि इसका एग्जामिनेशन करने का है। तो एक चीज़ बड़ी क्लियर होनी चाहिए कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रिपेयर एंड प्रेजेंटेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछी जाए तो ऑलवेज मैनेजमेंट की, लेकिन सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एग्जामिनेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछी जाए तो किसकी है सर, ऑडिटर की, ठीक है। ऑडिटर इसका एग्जामिनेशन करता है और अपना ओपिनियन देता है। बेसिकली ओपिनियन रिटर्न वे में होता है, ऑडिट रिपोर्ट दी जाती है, ऑडिट रिपोर्ट के अंदर पूरे का पूरा ओपिनियन होता है बेसिकली। तो कहता है अंडरस्टैंडिंग डेट, आप अंडरस्टैंड कर लीजिएगा कि प्रेजेंटेशन और प्रिपरेशन जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है सर, मैनेजमेंट की ऑलवेज। लेकिन सर ऑडिटर का क्या काम होता है, ऑडिटर का सिर्फ और सिर्फ ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बेस पे एक्सप्रेस करना है ओपिनियन। और ओपिनियन क्या होता है सर, एक ऑडिट रिपोर्ट हम तैयार करते हैं, उसके अंदर ओपिनियन देते हैं इन रिटर्न वे में, ध्यान रखिएगा, by means of written audit report, written audit report, written, ठीक है, लिख के देना है, ऐसे ही बोल दिया मतलब ख़त्म नहीं, लिख के देना है ताकि प्रूफ रहे कि आपने मतलब एज एन ऑडिटर आपने इसका ऑडिट किया था और आपने ये बताया था कि ये ये चीज़ें हैं, ठीक है। कल दिन पता चला कि सर ऑडिटर भी फ्रॉड में मिला हुआ था, तो ये रिटर्न रिपोर्ट हेल्प करेगी, एक सबूत बना रहेगा कि आपकी भी गलती है, आपको भी सज़ा दी जाएगी, ठीक है। ध्यान रहे, अगर आपने अपना काम सही से नहीं किया तो आपको भी सज़ा दी जाती है, ठीक है, ध्यान रहे ये चीज़, ठीक है। लाइसेंस तक कैंसिल हो जाते हैं आपके पास में। क्या ये चीज़ क्लियर है? अच्छा सर चलो ठीक है, ये सारी चीज़ें तो समझ आ गई, डेफिनेशन समझ में आ गई, ये मतलब भी समझ में आ गया कि रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या होती है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की प्रिपरेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेजमेंट की, एग्जामिन एग्जामिनेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑडिटर की। और ऑडिटर का क्या काम होता है, बेसिकली ओपिनियन देना, एक रिटर्न ऑडिट रिपोर्ट तैयार करेगा और वो आपको प्रोवाइड करेगा, उसी के बेस पे यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अपना डिसीजंस लेते हैं।
लेकिन सर ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एग्जामिनेशन करना मतलब कि मेन मेन क्या चीज़ें होती है जो हमें देखनी होती है एज एन ऑडिटर। तो एग्जाम में खूब पूछा जाता है क्वेश्चन कि एज एन ऑडिटर, ठीक है, एज एन ऑडिटर, यहाँ पे ऑडिटर वर्ड है, थोड़ा सा चेंज कर दिया गया, ठीक है, यहाँ पे ऑडिटर वर्ड है एज एन ऑडिटर, ठीक है, यहाँ पे लिखेगा। तो as an auditor how to ensure that आपके पास में द फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वुड बी मिसलीड, और यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि वुड नॉट बी मिसलीड। कहता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, ये एंश्योरिटी आप कैसे करेंगे एज एन ऑडिटर, आप ये कैसे इंश्योर करेंगे? मतलब कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सबसे पहले मेन मेन चीज़ क्या चेक करेंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो इन्फॉर्मेशन है वो सही है या फिर गलत। तो कहते हैं टोटल आप छः चीज़ें सबसे पहले चेक करेंगे, छः चीज़ें, थ्री फोर फाइव सिक्स, छः चीज़ें। ये छः चीज़ें चेक करने से ये पता चल जाएगा कि सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट की इंफॉर्मेशन सही है, ठीक है, मिसलीड नहीं कर रहा है, बेसिकली गलत नहीं है, ठीक है। तो क्या कहता है सर, सबसे पहले कि जो भी अकाउंट्स प्रिपेयर करें आपने, वो अकाउंट्स कहाँ से प्रिपेयर करें, with the reference to the entries in the books of account. आपको पता है कि सबसे पहले जनरल एंट्री प्रिपेयर होती है सर, और जनरल एंट्री के बेस पे हम उसकी पोस्टिंग लेजर अकाउंट्स में वगैरह में करते हैं और उसके बाद उसके पूरे के पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर होते हैं। ये सारी चीज़ें आपको पता है, ठीक है, ये कोई नई बात नहीं, इलेवन ट्वेल्थ से पढ़ के आ रहे हैं। तो कहते हैं कि जो भी अकाउंट प्रिपेयर करे वो एंट्री के रेफरेंस से करे, ऐसा कोई अकाउंट नहीं होना चाहिए कि बस ऐसे ही प्रिपेयर कर दिया, ना कोई एंट्री थी ना कोई ट्रांजेक्शन, बस ऐसे ही मन हुआ तो प्रिपेयर हो गया, ऐसे कोई भी अकाउंट नहीं होना चाहिए। ये चेक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है सर, ऑडिटर की। ऑडिटर ये इंश्योर करेगा कि ऐसे कोई भी अकाउंट नहीं है जो कि एंट्री के रेफरेंस से नहीं बने हैं, ठीक है। हमें सारे के सारे अकाउंट्स प्रिपेयर करने हैं और अकाउंट्स को चेक करना है, बेसिकली एग्जामिन करना है। तो कहता है कि वो चेक करना है और देखना है कि सारी की सारी जो अकाउंट्स है वो एंट्री के रेफरेंस से ही क्रिएट हुए हैं ना, ये चेक करना है, इंश्योर करना है बेसिकली। तो कहता है accounts have been drawn up, prepare होने चाहिए बेसिकली। ड्रॉन अप का मतलब कहता है ड्रॉन अप होने चाहिए with the reference to entries in the books of account. तो बुक्स ऑफ अकाउंट में जो आपने एंट्रीज करी है उसके बेसिस पे ही अकाउंट प्रिपेयर होने चाहिए। क्या ये चीज़ आपके पास में क्लियर है? इसके बाद कहता है कि सर जो भी entries in the books of account है, नेक्स्ट पॉइंट, ये सबसे पहले चेक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे सेकंड पॉइंट कहता है एंट्रीज जो है बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर वो भी सही होनी ज़रूरी है। सीधी सी बात है, क्योंकि आपको पता है कि सर सबसे पहले जनरल एंट्री होगी, उसके बेस पे क्या होता है सर, आप तुरंत लेजर अकाउंट वगैरह प्रिपेयर करते हैं। अब जनरल एंट्री ही सही नहीं है तो आगे भी चीज़ें गलत होती जाएगी सर, बिल्कुल। तब तो सर एंट्रीज को चेक करना ज़रूरी है, बिल्कुल सर, एंट्रीज को तो सबसे पहले चेक करना चाहिए। तो कहते हैं entries in the books of account जो है वो सपोर्टेड होना चाहिए सर, एडेक्वेटली सपोर्टेड होना चाहिए by sufficient and appropriate evidence.
ये एविडेंस वर्ड अकेला नहीं लिखा जाएगा। ऑडिट लैंग्वेज, ऑडिट सब्जेक्ट पूरे के पूरे पढ़ेंगे, जहाँ जहाँ हम एविडेंस वर्ड यूज़ करते हैं वहाँ पे ऑलवेज आपके पास में सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट वर्ड होगा ही होगा, ठीक है। क्योंकि एविडेंस यहाँ पे कहता है कि ऑलवेज वो सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट होना ज़रूरी है। मतलब कि सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट का मतलब कि वो एविडेंस जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट होना चाहिए ये प्रूव करने के लिए कि जिसके बारे में आप बता रहे हैं, ठीक है। जैसे कि आप देखते हैं ना क्राइम वगैरह सीरियल्स वगैरह, जैसे कि अदालत हो गया, सीआईडी हो गया, तो वहाँ पे सबूत दिए जाते हैं और वहाँ पे कहा जाता है कि ये सबूत आपके पास में पुख्ता सबूत है वगैरह वगैरह चीज़ें, ये सबूत बराबर नहीं है, दूसरा एक और सबूत लेना पड़ेगा वगैरह वगैरह चीज़ें। तो वहाँ पे अगर सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस है तो ये प्रूव हो जाएगा कि हाँ ये चीज़ सही है। और यहाँ पे वही चीज़ की ज़रूरत है। नॉर्मल एविडेंस की कोई यहाँ पे रेलेवेंस नहीं है। हमें कैसा एविडेंस चाहिए? सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस चाहिए, ठीक है, जिसके बारे में ये प्रूव हो जाए कि एंट्री सही है। फॉर एग्जांपल डेटर आपने रिकॉर्ड किए, क्रेडिटर आपने रिकॉर्ड किए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, तो उससे रिलेटेड एविडेंस होने ज़रूरी है। एविडेंस क्या हो सकते हैं सर? बिल्स वगैरह हो सकते हैं, ठीक है। आपने कोई परचेज करा है, सेल करा है, तो उसके बिल्स तो होंगे, सीधी सी बात है बिल्स होंगे। बैंक वगैरह में आपने बाद में पेमेंट किया होगा, ठीक है, कुछ उधार चल रहा होगा, तो यही चीज़ हो जाती है आपके पास में प्रूफ, ठीक है। इसके बाद आपके पास में अगर क्रेडिटर डेटर है तो सीधी सी बात है आप इन्वेंट्री को भी चेक करेंगे कि सच में कोई उधार पे माल दिया गया है या फिर उधार पे माल लिया गया है या फिर नहीं, ठीक है। तो ऐसे प्रूफ देखे जा सकते हैं बेसिकली, तो इसे ही हम कहते हैं सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस। तो हर एक एंट्री एडिक्वेटली सपोर्टेड होना चाहिए सर, किससे? सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस से। बिना एविडेंस के एंट्री मतलब कि सर गफला है, फ्रॉड है बेसिकली, ठीक है। अच्छा, मेन चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अगर कोई ट्रांजेक्शन किया है, थर्ड पॉइंट आपके पास में कहता है अगर कोई ट्रांजेक्शन किया है और एंट्री लिखना ही भूल गए तो ये तो बड़ी गलती हो जाएगी। तो कहता है एक भी ऐसी एंट्री नहीं होनी चाहिए जो आप लिखना ही भूल गए, मतलब कि ओमिटेड। ओमिटेड का मतलब होता है भूल गए। None of the entries in the books of account has been omitted in the process of compilation. तो कहते हैं कि जब आप प्रिपेयर कर रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसके अंदर कोई भी एंट्री आप ओमिटेड नहीं होनी चाहिए, नन ऑफ द एंट्री, आप एक भी एंट्री भूलने नहीं चाहिए। और भूल गए तो ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि जब वो एग्जामिनेशन कर रहा है तो हर एक ट्रांजेक्शन को बारीकी से देखे और देखे कि कोई एंट्री भूल तो नहीं गए, क्योंकि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप एग्जामिनेशन कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको ये चेक करना है, राइट। इसके बाद कहता है इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है फाइनेंशियल स्टेटमेंट जैसे ही प्रिपेयर हो जाते हैं तो उसके बेस पे डिसीजन लिए जाते हैं। मैंने कहा था users of financial statement decision लेते तरह तरह के, तो कहते हैं उससे जो इन्फॉर्मेशन आपको दिख रही है, कन्वे हो रही है, वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना चाहिए, ठीक है। क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना ज़रूरी है। अनएम्बिजियस का मतलब होता है ड्यूल मीनिंग, डबल मीनिंग नहीं होना चाहिए। आपने महाभारत देखा होगा, वहाँ पे युधिष्ठिर ने आचार्य द्रोण से कुछ कहा था कि अश्वत्थामा हतायति नरोवा कुंजर, इस तरीके से कि अश्वत्थामा मर चुका है, लेकिन कोई मानव मरा है या फिर कोई प्राणी, ये हमें पता नहीं है। इस तरीके का युधिष्ठिर ने वर्ड यूज़ करा था। बेसिकली युधिष्ठिर को पता था कि कोई हाथी मरा है जिसका नाम अश्वत्थामा था, ठीक है। आचार्य द्रोण ने युधिष्ठिर को पूछा तो युधिष्ठिर ने क्या बताया, अश्वत्थामा मर चुके हैं, ठीक है। नरोवा कुंजरा इस तरीके से कि मतलब कि पता नहीं कोई मानव है या फिर कुंजर, ये पता नहीं। तो एक तरीके से सच नहीं बोला, झूठ भी नहीं बोला, लेकिन सच को छुपाना भी एक तरीके से झूठ ही होता है, इसलिए वो गलत ही माना गया था तब, ठीक है। सीधी सी बात है कि आपको कोई चीज़ पता है, आप उसे गलत तरीके से प्रेजेंट नहीं कर रहे, लेकिन उसे बता भी नहीं रहे, तो ये भी झूठ ही है, ठीक है। तो कहते हैं कि यहाँ पे भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन कन्वे हो रही है वो एकदम क्लियर होनी चाहिए, अनएम्बिजियस आपके पास में चीज़ें होनी चाहिए। क्लियर है। एम्बिजियस का मतलब क्या होता है? एम्बिजियस का मतलब होता है ड्यूल मीनिंग, अनएम्बिजियस का मतलब होता है कि एक सिंगल मीनिंग निकल के आना चाहिए। तो एम्बिजियस का मतलब क्या होता है कि ड्यूल मीनिंग, ड्यूल मीनिंग नहीं होना चाहिए, मतलब कि अनएम्बिजियस होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपके पास में। इसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट अमाउंट जो है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर जो अमाउंट है प्रॉपरली सीडीडी होनी चाहिए। सीडीडी का मतलब क्लासिफाइड, डिस्क्राइब्ड और डिस्क्लोज होनी चाहिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अकाउंट में पढ़ ही चुके हैं और आपको पता ही है कि सर पूरे के पूरे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बेस पे प्रिपेयर किए जाते हैं। तो कहते हैं कि जो भी अमाउंट लिखा है, क्लासीफाई किया है आपने, डिस्क्लोज किया है, डिस्क्राइब किया है, ये तीनों चीज़ें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के रेफरेंस से ही होनी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बिना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कोई भी अमाउंट आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट में नहीं लिखेंगे। क्लियर है। और कहता है लास्ट पॉइंट सिक्स्थ, कहता है कि जो स्टेटमेंट है वो प्रेजेंट करना चाहिए ट्रू एंड फेयर व्यू या फिर picture of the operational result and आपके पास में द असेट एंड लाइबिलिटी. कहता है जो असेट है, लाइबिलिटी है, ठीक है, ऑपरेशनल रिजल्ट है, मतलब कि पीएनएल हो गया आपके पास में। कहता है इन सब के जो रिजल्ट निकल के आते हैं, मतलब कि यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट इसके प्रॉफिट देखेंगे, कुछ लैंड वगैरह है, असेट वगैरह देखेंगे, तो ये ट्रू एंड फेयर पिक्चर आपके पास में देने चाहिए, ठीक है। मतलब कि सही सही इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आपने एग्जामिनेशन किया है तो ऑब्वियसली आपकी लाइबिलिटी बनती है दोस्त, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक मैं वर्ड आपको बताना चाहता था कि ये एज एन ऑडिटर हम सारी चीज़ें चेक तो करते हैं, लेकिन क्या होता है कि भाई हम तो चेकिंग कर रहे हैं, एग्जामिनेशन कर रहे हैं, जब ये ट्रांजैक्शन हुए तब तो हम थे नहीं बेसिकली, ठीक है। तो कई कबार ऐसा होता है कि सर मैनेजमेंट फ्रॉड करता है और बड़ी ही चालाकी से इसे छिपा देता है कि हम ये सारी चीज़ें चेक करने के बावजूद इसे पकड़ नहीं पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रॉड वगैरह ऐसी चीज़ें हो जाती है। तो कहते हैं कि सर यहाँ पे ध्यान रहे कि जो ओपिनियन दिया जाता है ऑडिटर के द्वारा, ये सारी चीज़ें चेक करते हैं ऑडिटर, ये सारी चीज़ें चेक करेंगे ऑडिटर, सारी चीज़ें।
लेकिन इसके बावजूद ऐसी कोई चीज़ हो सकती है जो कि पकड़ी ना जाए, जिसे हम कहते हैं फ्रॉड किया है मैनेजमेंट ने, जिसे हम पकड़ ना पाए, ठीक है, और जिसे हम पकड़ नहीं पाए। देखिए हमने ये सारी चीज़ें चेक करी और हमें पता चला कि सारी चीज़ें ओके हैं। हमने क्या कह दिया सर, हम तो एक ऑडिट रिपोर्ट देने वाले थे, ऑडिट रिपोर्ट में कह दिया कि सारी चीज़ें, ऑल चीज़ें जो है वो ट्रू है, ठीक है, करेक्ट है, तो हमने तो दे दिया। लेकिन बाद में पता चला कि सर मैनेजमेंट ने फ्रॉड किया था। बेसिकली मैनेजमेंट ने क्या किया था सर, फ्रॉड किया था सर, ठीक है। तो क्या यहाँ पे ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी? आंसर is no. अगर यहाँ पे देखिए ऑडिट बड़ा ही क्लियर है, ऑडिट कहता है कि जो ऑडिटर को काम करना चाहिए था ये सारे काम क्या ऑडिटर ने प्रॉपरली किए हैं? आंसर is yes, तो ऑडिटर की कोई लाइबिलिटी नहीं बनती, क्योंकि अगर कोई फ्रॉड हुआ है तो ऑब्वियसली उन्होंने छुपाने की कोशिश करी होगी। आपने एज एन ऑडिटर क्या पूरी शिद्दत से काम किया है, आपको जो जो काम करना चाहिए क्या वो सारे काम किए आपने? अगर आंसर is yes तो आपकी कोई गलती नहीं है, भले ही फ्रॉड हुआ था। इसलिए यहाँ पे कहा गया सर ऑडिटर, यहाँ पे कहते हैं कि सर ऑडिट सब्जेक्ट जो है कहता है कि ये जो ऑडिट रिपोर्ट दिया जाता है जिसके अंदर ऑडिटर अपना ओपिनियन देता है, ठीक है, क्या देता है सर, ओपिनियन देता है। ये ओपिनियन में ऑडिटर ये बताता है कि सारी चीज़ें ट्रू एंड फेयर है, ठीक है। ट्रू एंड करेक्ट वर्ड होता है, देखिए ये दो वर्ड होते हैं, एक होता है ट्रू एंड करेक्ट, एक वर्ड होता है true and fair. True and correct का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट सही चीज़ें हैं सारी की सारी। ट्रू एंड फेयर का मतलब होता है नाइन्टी नाइन परसेंट तक सही है, मतलब कि एक परसेंट निकाल के ही चलते, ठीक है, कहीं कोई फ्रॉड हो गया तो बात अलग है, बाकी सारी चीज़ें सही है ऐसा। ट्रू एंड करेक्ट का मतलब होता है एकदम सारी चीज़ें सही है, एकदम मक्खन लगा के। लेकिन ट्रू एंड फेयर का मतलब होता है कि सर 99% तक सारी चीज़ें सही है, ठीक है, कोई गलती नहीं लग रही है, हमने सारी चीज़ें चेक करी है, ये चीज़ निकल के आती है। तो ऑलवेज ध्यान रखिए यहाँ पे word true and fair he use करना है, ट्रू एंड करेक्ट कभी नहीं आएगा, ट्रू एंड करेक्ट कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो कहते हैं कि सर एज एन ऑडिटर जब आप ओपिनियन देते हैं सर, जब आप ओपिनियन देते हैं तो ओपिनियन में हम एक एश्योरेंस देते हैं, एश्योरेंस का मतलब एक गारंटी देते हैं, लेकिन कैसे गारंटी सर, हंड्रेड परसेंट कभी नहीं देंगे, नाइन्टी नाइन परसेंट, ठीक है। हम क्या देते हैं सर, ओपिनियन में गारंटी देते हैं। ओपिनियन में हमने जो यहाँ पे लिखा कि सारी इन्फॉर्मेशन सही है, हम यहाँ पे लिखते हैं कि सर 99% सारी इन्फॉर्मेशन सही है, लेकिन सर ये तो ऑडिट है, ऐसे 99% थोड़ी लिख सकते हैं। इसके लिए प्रॉपर वर्ड बनाया गया। कहते हैं कि सर क्या वर्ड है, देखिए कहते हैं एश्योरेंस जो है कई तरीके के होते हैं, ठीक है। एश्योरेंस का मतलब सबसे पहले समझते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि ऑडिटर कौन सा एश्योरेंस देता है। तो कहता है कि सर एश्योरेंस के बहुत सारे मतलब निकल के आते हैं। देखिए ज़रा, कहता है एक होता है एब्सोल्यूट एश्योरेंस, एक होता है रीजनेबल, एक होता है लिमिटेड, एक होता है मॉडरेट, एक होता है नो एश्योरेंस। नो एश्योरेंस का मतलब एश्योरेंस ही नहीं दे रहे, ठीक है। हमें पहले दो मतलब समझने, उसके बाद बाकी के देखेंगे।
कहते हैं एब्सोल्यूट एश्योरेंस का मतलब होता है hundred percent guarantee. Absolute assurance का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट आपके पास में क्या है सर, गारंटी है आपके पास में। हंड्रेड परसेंट क्या है सर, गारंटी है। हंड्रेड परसेंट आपके पास में गारंटी, जो कि कोई नहीं देता, हम भी नहीं देंगे आपके पास में। हम ऑलवेज कौन सी अपिन, ओपिनियन हम जब देते हैं और हम कहते हैं कि पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है, वहाँ पे हम कहते हैं रीजनेबल एश्योरेंस दे रहे हैं। रीजनेबल एश्योरेंस का मतलब होता है ऑडिटिंग, ठीक है। ऑडिट के अंदर जो दिए जाने वाला एश्योरेंस है वो ऑलवेज रीजनेबल एश्योरेंस होता है। रीजनेबल एश्योरेंस का मतलब होता है कि मोर देन फिफ्टी परसेंट है। हम चांसेस कह रहे हैं कि एकदम फिफ्टी परसेंट से तो ज़्यादा सब कुछ सही है, नाइन्टी नाइन परसेंट आप कह सकते हैं कि सर नाइन्टी नाइन परसेंट सारी चीज़ें सही है, लेकिन थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं कि भाई हो सकता है कि कोई फ्रॉड वगैरह हो गया तो दिक्कत आएगी, वरना बाकी हमारे तरफ से हमने पूरी चेकिंग कर ली है, बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो कहता है ऑडिट वर्ड का मतलब समझ आया, पर्टिकुलर ईयर के लिए हम किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करते हैं, उसका एग्जामिनेशन करते हैं और उसकी सारी चीज़ों को चेक करके हम अपना ओपिनियन देते हैं कि क्या सारी चीज़ें सही है या फिर गलत। लेकिन ये ओपिनियन जो है ऑलवेज रीजनेबल एश्योरेंस देगा, ध्यान रखिएगा, ऑलवेज ऑलवेज आपके पास में क्या देगा सर, ऑडिट में अंदर हम ऑलवेज रीजनेबल एश्योरेंस देते हैं, एब्सोल्यूट नहीं देते। एब्सोल्यूट का मतलब होता है hundred percent, hundred percent guarantee नहीं दी जाती, डॉक्टर भी नहीं देते बेसिकली। तो रीजनेबल एश्योरेंस ही दिया जाता है ऑडिट के अंदर, कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस कभी नहीं दिया जाएगा, कभी नहीं, कभी नहीं, ठीक है। ऑडिट के अंदर ऑलवेज रीजनेबल एश्योरेंस दिया जाता है। रीजनेबल का मतलब कुछ चीज़ें हम निकाल के चल रहे हैं कि अगर फ्रॉड वगैरह कर दिया तो फिर हम रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन हमने हमारे तरफ से सारी चीज़ें चेक करी है और हम रीजनेबल एश्योरेंस दे रहे हैं। तो ध्यान रहे, एब्सोल्यूट एश्योरेंस कभी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। क्या ये चीज़ आपको क्लियर हो रही है? तो कहते हैं कि सर ओपिनियन दे रहे हैं, लेकिन कैसा सर आपके पास में एब्सोल्यूट एश्योरेंस देंगे? Answer is no, always reasonable assurance दिए जाएंगे। क्लियर है? तो ये चीज़ आपके पास में, तो रीजनेबल एश्योरेंस देंगे, लेकिन सर रीजनेबल एश्योरेंस देंगे ठीक है, लेकिन सर आपने अपने तरीके से पूरी कोशिश करी होनी चाहिए एग्जामिनेशन करने की, और पूरी कोशिश का मतलब है ये सारी चीज़ें, ये छः पॉइंट आपको कंपलसरी प्रॉपरली वर्क करना है। हाँ, कोई चीज़ ऐसी फ्रॉड थी जो आपको नहीं दी गई या फिर पता ही नहीं चल पाया तो बात अलग है, बाकी अपने तरीके से तो आपने अगर पूरा काम नहीं किया मतलब कि आपकी ही गलती है और आपके ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा, आपको सज़ा दी जाएगी। क्लियर है? तो कहते हैं ये छः पॉइंट है सर, इस छः पॉइंट को रीड तो कर लिया, समझ भी लिया, लेकिन सर अब इसे याद कैसे करें? तो इसके लिए देखिए मैंने हाईलाइट कर रखा है। कहते हैं एंट्री से रिलेटेड तीन पॉइंट याद रखो, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट। कहते हैं एंट्री से रिलेटेड तीन पॉइंट कैसे? देखिए एंट्री सबसे पहले तो सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के थ्रू सपोर्टेड होनी चाहिए सबसे पहले एंट्री, मतलब कि एंट्री सही होनी चाहिए। अगर एंट्री सही है तो सीधी सी बात है आप उसके ऊपर जो प्रिपेयर वाले, प्रिपेयर होने वाले अकाउंट्स है वो भी सही करेंगे। एक कहानी के फॉर्म में देखिए कि एंट्रीज जो है वो एविडेंस के साथ सपोर्टेड होना चाहिए, कोई भी एंट्री भूलेगा मत। और जैसे ही एंट्री सारी की सारी सही है तो सीधी सी बात है जो अकाउंट ड्रॉन अप करेंगे वो भी सही रहेंगे। तो कहता है एंट्रीज जो है इससे रिलेटेड तीन पॉइंट आपको लिख देने। कहता है entries in the books of account adequately supported होना चाहिए सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के द्वारा। दूसरा पॉइंट कहता है none of the entries has been omitted, बस इतना याद रखना है, none of the entries has been omitted, कोई भी एंट्री आप ओमिटेड नहीं होनी चाहिए in the books of account. तीसरा पॉइंट कहता है अकाउंट जो प्रिपेयर हो रहे हैं वो have been drawn up with the reference to the entries in books of account. ठीक है, ये चीज़ आपके पास में तीन पॉइंट खत्म। अब स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट लिख देना, छः पॉइंट हो गया आपके पास में। एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, पूछा गया है बेसिकली। तो कहता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है उसके ऊपर जो इन्फॉर्मेशन, इससे इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना चाहिए। उसके बाद स्टेटमेंट के अंदर जो भी आप अमाउंट शो कर रहे हैं वो properly classified, C D D classified, describe and disclose होनी चाहिए एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। और थर्ड पॉइंट कहता है स्टेटमेंट जो है वो प्रेजेंट करना चाहिए ट्रू एंड फेयर व्यू या फिर picture of the operational result and asset and liability. खत्म कहानी। कहता है समरी के लिए मैंने जगह दी है, उस समरी में यही चीज़ हम लिख देंगे आपके पास में, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। ठीक है, तो कहता है समरी हमने जगह दी है और समरी के अंदर ये लिख लेते हैं बेसिकली। ठीक है, तो कहते हैं आपके पास में एंट्री से रिलेटेड आपके पास में तीन पॉइंट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट। ठीक है, तो कहते हैं आ जाइए, कहता है as an auditor, as an auditor कहता है how to ensure that, how to ensure that as an auditor how to ensure that the financial statement, financial statements, financial statements are not mislead, are not mislead आपके पास में।
ठीक है, मिसलीड नहीं कर रहे, ये चीज़ कैसे इंश्योर करेंगे आप एज एन ऑडिटर, ठीक है। आप एज एन ऑडिटर ये चीज़ कैसे प्रूव करेंगे, ये कैसे चेक करेंगे कि ये जो इन्फॉर्मेशन है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर ये मिसलीड नहीं हो रही है। तो छः पॉइंट लिख देंगे, काम खत्म। छः पॉइंट कौन कौन से सर? सिंपल सा है, एंट्री से रिलेटेड तीन टॉपिक। तो ऐसे ग्राफ के थ्रू, एक डायग्राम के थ्रू हम यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे कि एंट्री से रिलेटेड तीन टॉपिक लिखने हैं, ठीक है। Entries in books of account, entries in books of account, इसके रिलेटेड तीन पॉइंट और स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट, और बात खत्म आपके पास में, और आपके पास में बात खत्म। कहते हैं इससे रिलेटेड तीन पॉइंट। सबसे पहला पॉइंट हम यहाँ पे लिख देंगे, दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे और तीसरा पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे। तीन पॉइंट इसके हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद स्टेटमेंट से रिलेटेड, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट आपके पास में बेसिकली। लो जी, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट आपके पास में लिख देंगे। पहला पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे, दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे, तीसरा पॉइंट यहाँ पे लिख देंगे। बेसिकली काम खत्म हो जाएगा। बताइए सर, एंट्री से रिलेटेड तीन पॉइंट कौन से याद रखने हैं? सबसे पहले तो सर एंट्री जो है वो सपोर्ट होनी चाहिए सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के द्वारा। तो कहता है adequately, adequately supported by, supported by sufficient and appropriate, sufficient and appropriate, appropriate evidence, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी सी जगह कम है बेसिकली, तो यहाँ पे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अप्रोप्रिएट एविडेंस, ठीक है, सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस आपके पास में। थोड़ा सा इस तरफ ले लो तो हो जाएगा आपके पास में। हाँ जी, अब ठीक है। कहते हैं सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस, कहते हैं सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के थ्रू जो है वो सपोर्टेड होने चाहिए entries in the books of account. जितनी भी एंट्रीज है वो सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के द्वारा क्या होना चाहिए सर, एडिक्वेटली सपोर्टेड होना चाहिए। सपोर्टेड का मतलब उसके रिलेटेड एविडेंस होने चाहिए सर। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, ये आपके पास में फर्स्ट पॉइंट हो गया, ठीक है। उसके बाद सर दूसरा पॉइंट और उसके बाद तीसरा पॉइंट लिख देंगे। कहता है दूसरा पॉइंट क्या है सर, सीधी सी बात है, कोई भी एंट्री ओमिट नहीं करेंगे। None of the entries, None of entries, none of the entries in the books of account, entries in the books of account ये तो वर्ड साथ ही रहेगा, entries in the books of account आपके पास में, entries in the books of account has been omitted, has been कहता है ओमिटेड। क्लियर है आपके पास में, हैज बीन ओमिटेड। लो जी, और आपके पास में थर्ड पॉइंट एंट्री से रिलेटेड, बस अकाउंट जो प्रिपेयर करे है वो आपके पास में कहाँ से ड्रॉन अप होने चाहिए, एंट्रीज से, ठीक है। तो कहता है अकाउंट, अकाउंट आपके पास में accounts have been drawn up with the reference, with the reference to entries in the books of account, ठीक है, entries in the books of account. क्या ये चीज़ आपके पास में क्लियर, ये तीन पॉइंट आपके पास में क्लियर हो जाते हैं। इसके बाद क्या था सर, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट कौन कौन से थे, आइए स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट लिख लेते हैं। कहते हैं स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट सर। सबसे पहला कहते हैं इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होनी चाहिए। इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन जो आपके पास में कन्वे हो रही है, तो बेसिकली इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है आपके पास में वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना चाहिए। कन्वे आपके पास में क्लियर होना चाहिए एंड कहता है आपके पास में क्लियर एंड आपके पास में अनएम्बिजियस होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर एंड अनएम्बिजियस। एम्बिजियस में थोड़ा सा याद रखिएगा, कहते हैं ए एम बी आई, अच्छा एम रह गया, कहते हैं आपके स्पेलिंग में यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, वैसे स्पेलिंग के मार्क्स तो I think नहीं कटते आपके पास में। कहता है अनएम्बिजियस आपके पास में, ठीक है, तो ए एम बी आई है, ए एम बी आई है, ठीक है, और अनएम्बिजियस आपके पास में, ठीक है, तो स्पेलिंग थोड़ी सी ध्यान रख लीजिएगा। कहते हैं अनएम्बिजियस है, यहाँ पे भी मैंने आपको एक बार बता दूँ अनएम्बिजियस, ठीक है, ए एम बी आई है, ठीक है, तो अनएम्बिजियस आपके पास में ये स्पेलिंग हो जाती है अनएम्बिजियस। इन्फॉर्मेशन जो कन्वे हो रही है वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होनी चाहिए। इसके बाद जो अमाउंट लिख रहे हो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर, अमाउंट जो लिख रहे हो वो सीडीडी होना चाहिए as per accounting standard. CDD का मतलब सर क्लासिफाइड, कहते हैं sir classify, describe and disclose, ठीक है, एज पर, एज पर आपके पास में क्या होना चाहिए sir, CDD as per AS accounting standard, as per accounting standard होने चाहिए। क्लियर है। और एक लास्ट पॉइंट सर कि जो भी आपके पास में ये, अ, इंफॉर्मेशन है, मतलब कि स्टेटमेंट जो है वो true and fair view prepare करना चाहिए। ट्रू एंड फेयर आपके पास में, ट्रू एंड फेयर पिक्चर देना चाहिए, ठीक है। तो कहता है प्रेजेंट क्या करना चाहिए सर, प्रेजेंट करना चाहिए ट्रू एंड फेयर पिक्चर, कहता है ऑफ, कहता है ऑपरेशनल रिजल्ट, ठीक है, ऑपरेशनल जो ट्रांजैक्शन हो गए, रिजल्ट्स हो गए, ठीक है, तो कहता है operational results and assets and liability, and of assets and liabilities, assets and liabilities. लीजिए छः के छः पॉइंट आपके पास में इस तरीके से प्रिपेयर हो जाते हैं समरी नोट्स के अंदर। क्लियर है? तो वापस से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कहते हैं कि सर एज एन ऑडिटर आप कैसे इंश्योर करेंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो मिसलीड नहीं कर रहे हैं, ठीक है, गलत नहीं है इन्फॉर्मेशन, ये कैसे आप चेक करेंगे? कहते हैं एंट्री से रिलेटेड तीन टॉपिक चेक कर लेंगे, स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन टॉपिक चेक कर लेंगे और काम खत्म। एंट्री से रिलेटेड कौन से तीन टॉपिक, सिंपल सा है, देखिए कहते हैं कि सर एंट्री जो है वो एडिक्वेटली सपोर्टेड है या फिर नहीं, एडिक्वेटली सपोर्टेड है या फिर नहीं, किसके साथ सर, एविडेंस के साथ। सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के थ्रू सपोर्टेड है या फिर नहीं, सबसे पहले ये चेक कर लेंगे। कोई भी एंट्री तो भूल नहीं गए हैं ना, ओमिटेड नहीं है ना, वो चेक कर लेंगे। और तीसरा कहता है चलो एंट्री तो सब कुछ सही है, कहता है इसी एंट्री पे बेस सारे के सारे अकाउंट प्रिपेयर हुए हैं या फिर नहीं, कोई एक्स्ट्रा ऐसा ही प्रिपेयर नहीं किया है, ये सारी चीज़ें चेक कर लेंगे। कहते हैं सारे अकाउंट जो है वो प्रिपेयर होने चाहिए with the reference to the entries in the books of account. Clear है। इसके बाद स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन टॉपिक, कहता है इन्फॉर्मेशन जो स्टेटमेंट से कन्वे हो रहा है, ठीक है, वो क्लियर एंड अनएम्बिजियस होना चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट कहता है कि जो स्टेटमेंट के अंदर हम अमाउंट लिख रहे हैं वो classified, CDD classified, डिस्क्राइब एंड डिस्क्लोज जो है वो कैसे होना चाहिए, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के प्रोविजन के हिसाब से ही होना चाहिए। और तीसरा पॉइंट कहता है कि सर प्रेजेंट करना चाहिए true and fair picture of operational results and asset and liabilities. काम खत्म, बहुत ज़्यादा सिंपल। ये एग्जाम में आता है क्वेश्चन, आ चुका है, एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है, वेरी इंपॉर्टेंट आपके पास में, ठीक है। और जिस शॉर्ट में याद करने का तरीका मैंने बता दिया, समरी आपने लिख ली, ठीक है, सिंपल सा पॉइंट है। अब एग्जाम टाइम पे ये तो अभी तो आप एक बार के लिए पूरा रीड करेंगे, लेकिन एग्जाम टाइम पे ओनली एंड ओनली समरी, ठीक है, काम खत्म। अच्छा, तो कहते हैं कि सर यहाँ पे आपको चीज़ें कुछ लिखी गई हैं। कहता है कि ऑडिटिंग जो है प्रोवाइड करता है एश्योरेंस, लेकिन हमें ये भी पता है कि सर कौन सा एश्योरेंस प्रोवाइड करता है, ऑलवेज रीजनेबल, ये तक हमने पढ़ लिया, ठीक है, क्योंकि एश्योरेंस तो बहुत सारे तरीके के होते हैं, वो हम पढ़ेंगे आगे। अभी हमने दो पढ़ा, एक होता है एब्सोल्यूट और एक होता है रीजनेबल। एब्सोल्यूट का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट, रीजनेबल का मतलब होता है कि ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सही है, ठीक है। तो ऑडिटिंग प्रोवाइड करता है सर एश्योरेंस, लेकिन कौन सा ये भी हमें पता है, रीजनेबल एश्योरेंस। कहता है its basic nature lies in providing assurance to the user, providing confidence provide करता है किसको sir, users of financial statement. मैंने बताया सर कि ऑडिट रिपोर्ट बेसिकली इंपॉर्टेंट किसके लिए, यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए, क्योंकि उन्हें कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ जी एक बार ऑडिट हो चुका, रिपोर्ट हमारे हाथ में है, हम इसे पढ़ सकते हैं, एक तरीके से अंदर से शांति हो जाएगी कि हाँ कंपनी के अंदर सारी चीज़ें सही चल रही है, अगर कोई गलत चल भी रही है तो रिपोर्ट के अंदर लिखा होगा। तो एक तरीके से कॉन्फिडेंस मिलता है किसको sir, users of financial statement को। यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के काफ़ी सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं, क्रेडिटर हो गया, ठीक है, गवर्नमेंट हो गई, आपके पास में बैंक हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं। क्लियर है आपके पास में? तो यही चीज़ आपके पास में होती है। तो बस इतना सा ही है, इसके आगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे है नहीं, एक बार के लिए वो रीड करेंगे समझ आ जाएगा, कोई नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में हो जाती है। इस लेक्चर को यहाँ पे ही एंड करेंगे और अभी तक जो दो पेज पढ़ा है वही पढ़ेंगे सर, इतना सही पढ़ेंगे बिल्कुल। पहले लेक्चर को थोड़े से अच्छे से स्टार्ट करना होता है क्योंकि वहाँ पे आपके पास में अंडरस्टैंडिंग नहीं होती। एक बार अंडरस्टैंडिंग हो जाए उसके बाद चल सकते, अभी आपके पास में अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो वर्ड वर्ड को समझाना पड़ता है बेसिकली। क्लियर है? तो अभी इतने तक का चीज़ें क्लियर है, जल्दी से समरी से अब रिवाइज कर लेंगे जल्दी से। कहते हैं कि देखिए सबसे पहले तो ओरिजिन ऑफ ऑडिट पढ़ा, उसकी समरी। कहते हैं ऑडिट का रेफरेंस जो है वो बेसिकली कौटिल्य के अर्थशास्त्र जो कि फोर्थ सेंचुरी बीसी में बना था वहाँ पे हमें देखने को मिला था। इसके बाद कहते हैं ऑडिट वर्ड जो है वो ऐसे ही नहीं आया, कहता है ओरिजिनेट हुआ था किसके थ्रू, कहता है देखो कोई लैटिन वर्ड था ओडायर, उसमें से ये ओरिजिनेट हुआ था। अच्छा ओडायर का मतलब क्या था, कहता है टू here, O'Dwyer का मतलब था टू here. ये सेकंड पॉइंट हो गया आपके पास में।
इसके बाद थर्ड पॉइंट कहता है कि first auditor general of the India जो कि अपॉइंट हुआ था ब्रिटिश इंडिया के अंदर, वो भी 1860 के अंदर, ईयर भी दे रखा है। तो first auditor general of the India appointed in British India 1860, खत्म। और इसके बाद फोर्थ पॉइंट कि अभी प्रेजेंटली कौन काम कर रहा है, कहता है controller and auditor general of the India, C N A G जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं, वो अभी इंडिपेंडेंट अथॉरिटी के हिसाब से रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए सर, गवर्नमेंट के रिसिप्ट एंड एक्सपेंडिचर को ऑडिटिंग करने के लिए। ये चार पॉइंट थे। पांचवा तो सिंपल था 1949, बस याद रखना था आईसीआई 1949। क्लियर है आपके पास में ये चीज़ क्लियर। इसके बाद हमने ये पढ़ा कि एज एन ऑडिटर कैसे इंश्योर करेंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसलीड नहीं कर रहा है। तो कहते हैं एंट्री से रिलेटेड तीन पॉइंट। सबसे पहले एंट्री जो है सपोर्टेड होनी चाहिए सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस के द्वारा। कोई भी एंट्री भूलने नहीं चाहिए, ओमिटेड नहीं होना चाहिए, ठीक है, हैज़ not been omitted, ठीक है। या फिर आपने नन लिखा है या फिर आपने ये नहीं लिखा है तो यहाँ पे लिख देना हैज़ not been omitted. किसी भी आप वर्ड तो चेंज करते हैं, इतना तो इंग्लिश आता ही, मैं मान के चलता हूँ। कहता है none of the entries has been omitted in the books of account. कहता है कि अकाउंट जो प्रिपेयर हो रहे हैं वो compulsory reference to the entries in the books of account के हिसाब से ही ड्रॉन अप हो रहे हैं, ठीक है। और स्टेटमेंट से रिलेटेड तीन पॉइंट। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन कन्वे हो रहा है वो क्लियर एंड अनएम्बिगियस होना चाहिए। सेकंड कहता है अमाउंट जो है वो सीडीडी होना चाहिए, मतलब कि सर क्लासीफाइड, डिस्क्राइब और disclose as per accounting standard के हिसाब से ही होना चाहिए। And true and fair picture prove करना चाहिए, प्रेजेंट करना चाहिए किसके sir, operational result and asset and liability के, और काम खत्म हो जाता है। इतना चेक कर लिया मतलब कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपके सही है, ऐसा माना जाता है बेसिकली। क्लियर है आपके पास? लो जी, इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास में। क्लियर है? चलिए।